हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप लोग सब अच्छे होंगे और आपकी तैयारी एकदम शानदार तरीके से चल रही होगी। दोस्तों आज हम करेंगे history यानी कि इतिहास के क्वेश्चन है, 700 क्वेश्चन है हमारे पास और ये क्वेश्चन जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं, जिससे कि आपके जो भी एग्ज़ाम लगे हुए हैं सारे क्वेश्चन इसमें से आपको देखने को मिलेंगे ज़्यादा से ज़्यादा। और इसको जो है लास्ट तक देखें, इस वीडियो को, थोड़ा लंबा वीडियो है तो आप जो है इसको लास्ट तक देखें, जिससे कि आपको एग्ज़ाम में हेल्प मिलेगी हंड्रेड परसेंट। ठीक है, प्राचीन इतिहास की हम बात करते हैं। सबसे पहले देखिए, इसको जो है अलग-अलग भागों में डिवाइड कर रखा है। पहले प्राचीन इतिहास के बारे में देख लेते हैं। प्राचीन भारत के बारे में जानकारी हेतु प्रमुख स्रोतों में से एक धर्म ग्रंथ में कितने वेद हैं? तो ये कितने एक कितने हैं? ये चार, चार वेद हैं। कौन कौन से? यजुर्वेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, अथर्व, अथर्ववेद, ठीक है, अथर्ववेद। ये जो आपके चार वेद मिलेंगे आपको, ठीक है। तो आपसे अगर क्वेश्चन पूछ ले कि कितने वेद हैं, तो चार वेद हैं। कौन कौन से? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, ठीक है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दो है, किस वेद में हमें आर्यों के राजनीतिक प्रणाली तथा इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है? तो हमें ऋग्वेद से जो है जानकारी मिलती है किसके? आर्यों के राजनीतिक, आर्यों के राजनीतिक प्रणाली, ठीक है, और इनके तथा इतिहास के बारे में, ठीक है। तो हमें जो है इसके बारे में जो जानकारी मिलती है वो कहाँ से मिलती है? ऋग्वेद से मिलती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, चारों वेदों में से सबसे प्राचीन वेद, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो सबसे प्राचीन वेद है ऋग्वेद, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, चारों वेदों में से सबसे आधुनिक वेद कौन सा है? तो चारों वेदों में से सबसे आधुनिक वेद जो है वो कौन सा है? वो है अथर्ववेद, ठीक है। ये सबसे बाद में बना है, ये सबसे बाद वाला वेद है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, पुराणों में सबसे प्राचीन और प्रमाणिक पुराण कौन सा है? अब हो, हो रही है बात किसकी? पुराण की। सबसे प्राचीन और प्रमाण, प्रमाणिक पुराण की बात अगर करें हम तो मत्स्य पुराण है। कौन सा है? मत्स्य पुराण। तो आप इसको याद रखेंगे, सबसे प्राचीन और प्रमाणिक जो है मत्स्य पुराण है। अगला देखिएगा, विष्णु पुराण। जो विष्णु पुराण है इससे हम किस वंश के बारे में पता चलता हमें? तो हमें मौर्य वंश के बारे में, इसके बारे में पता चलता है हमें किससे? विष्णु पुराण से जो है हमें मौर्य वंश के बारे में पता चलता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, मत्स्य पुराण से, मत्स्य पुराण से हमें किस वंश के बारे में पता चलता है? तो आंध्र सातवाहन वंश के बारे में हमें मत्स्य पुराण से पता चलता है। इसको आप अच्छे से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, वायु पुराण से हमें किस वंश के बारे में पता चलता है? वायु पुराण, वायु पुराण से जो हमें गुप्त वंश के शासन के बारे में हमें पता चलता है।
अगला देखिए क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, किस वेद में जादू टोना, तंत्र मंत्र तथा शक्ति तथा वशीकरण का उल्लेख मिलता है? देखिए जादू टोना, तंत्र मंत्र और वशीकरण, इस सब का जो है हमें अथर्ववेद में जो है इसका जो है वर्णन मिलता है हमें, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हीनयान का प्रमुख ग्रंथ कौन सा है? हीनयान का प्रमुख प्रमुख ग्रंथ है कथावस्तु। कौन सा है? कथावस्तु। अगला क्वेश्चन, जैन साहित्य को क्या कहा जाता है? जैन साहित्य का आगमन कहा जाता है, आगमन, आगमन, ठीक है। <clears throat> अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर बारह, जैन धर्म के प्रारंभिक इतिहास, जैन धर्म का जो प्रारंभिक इतिहास है इसके बारे में हमें कहाँ से जानकारी जान, जानकारी मिलती है? कल्पसूत्र से हमें इसके बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है, जैन धर्म के प्रारंभिक प्रारंभिक इतिहास के बारे में। अगला क्वेश्चन, महावीर के जीवन कृत्यों की जानकारी किस ग्रंथ में मिलती है? महावीर के जो जीवन कृत्यों की जानकारी मिलती है हमें वो कहाँ से मिलती है? भगवती सूत्र से मिलती है। किससे मिलती है? भगवती सूत्र से इसके हमें जानकारी मिलती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अर्थशास्त्र नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो अर्थशास्त्र नामक पुस्तक के लेखक हैं चाणक्य। इनका दूसरा नाम है क्या? कौटिल्य और विष्णुगुप्त। इनके तीन नाम थे, ठीक है, तीन नामों से इन्हें जाना जाता है। कौन से कौन से? कौटिल्य तथा विष्णुगुप्त। अगला क्वेश्चन देखिएगा, मौर्यकालीन इतिहास के बारे में हमें किससे जानकारी मिलती है? तो मौर्यकालीन इतिहास के बारे में हमें जो जानकारी मिलती है वो मिलती है चाणक्य के अर्थशास्त्र से। किससे मिलती है? चाणक्य के अर्थशास्त्र से हमें इसकी जानकारी मिलती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, राजतरंगिणी, ये आपको याद कर लेना है अच्छे से। राजतरंगिणी हो, तरंगिणी हो गई, ये कल्हण के द्वारा जो है रचित है, तो आप इसको अच्छे से याद करेंगे। राजतरंगिणी में से हमें किसके इतिहास के बारे में पता चलता है? तो राजतरंगिणी के जो है हमें ये कश्मीर का इतिहास जो है उसके बारे में हमें पता चलता है। किसके? कश्मीर के इतिहास के बारे में हमें पता चलता है, ठीक है। अरबों की सिंध विजय से संबंधित पुस्तक चचनामा के लेखक कौन है? अरबों की जो सिंध विजय है उसके जो है चचनामा, ठीक है, इससे संबंधित है ये, ठीक है, एक दूसरे से संबंधित है ये। इसमें अरबों की सिंध विजय है चचनामे में दी रखी है, वो किसके हैं? अली अहमद ने जो है इसको लिखा है। किसने? अली अहमद ने। तो आप इसको याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, संस्कृत भाषा व्याकरण की, कौन से? संस्कृत भाषा व्याकरण की प्रथम पुस्तक, देखिए प्रथम पुस्तक कौन सी? अष्टाध्यायी। प्रथम पुस्तक जो है अष्टाध्यायी, इसके लेखक है पाणिनि। कौन है? पाणिनि। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पाणिनि जो है इसके लेखक हैं। देखिए एक क्वेश्चन में दो दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे और अच्छे से आप इसको पढ़ते चले मेरे साथ। अगला क्वेश्चन देखिएगा, मौर्यों के पहले का इतिहास तथा मौर्य युगीन राजनीतिक अवस्था के बारे में हमें किससे जानकारी मिलती है? देखिएगा मौर्यों के पहले का इतिहास कैसा? मौर्यों के पहले का इतिहास, मौर्यकालीन राजनीतिक व्यवस्था के बारे में हमें जो जानकारी मिलती है वह अष्टाध्यायी से ही जानकारी मिलती है हमें। किससे? अष्टाध्यायी से।
और अष्टाध्यायी किसकी है? पाणिनि की, ठीक है। तो आप उसको कैसे याद रखेंगे? अष्टाध्यायी पाणिनि की अष्टाध्यायी, इस तरीके से आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, ज्योतिष ग्रंथ गार्गी संहिता, ये ज्योतिष ग्रंथ है, ये जो गार्गी संहिता है ये ज्योतिष ग्रंथ है, इसके लेखक जो है कात्यायन है। कौन है? कात्यायन है। तो आप इसको याद रखेंगे, गार्गी संहिता जो है किसकी लिखी हुई है? कात्यायन की, ठीक है। और ये कैसा ग्रंथ है? ये ज्योतिष ग्रंथ है। ज्योतिष ग्रंथ का मतलब इसके अंदर जो है देख लेते हैं ज्योतिष, ज्योतिष शक्ति है जो होती, मतलब होती है कि आपके जो है सितारों में क्या लिखा है, मतलब आप ज्योतिष जो, जो भविष्यवाणी करते हैं जैसी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पतंजलि कौन थे? इसमें पूछा है पतंजलि कौन थे, तो पतंजलि तो जो थे ये पुष्यमित्र शुंग के पुरोहित थे। कौन थे? पुरोहित थे। किसके? पुष्यमित्र शुंग के, ठीक है। पुष्यमित्र, पुष्यमित्र शुंग के जो है पुरोहित थे ये। अगला क्वेश्चन देखिएगा, किसे इतिहास का पिता कहा जाता है? तो इतिहास का पिता कहा जाता है हेरोडोटस को। किसको? हेरोडोटस को जो है इतिहास का पिता कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हिस्टोरिका नामक पुस्तक। देखिए हिस्टोरिका नामक पुस्तक जो भी है हेरोडोटस के द्वारा ही लिखी हुई है, ठीक है, और इसे इतिहास का पिता कहा जाता है, ठीक है। किसको? हेरोडोटस को। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सेल्यूकस निकेटर के राजदूत के रूप में चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में कौन आया था? देखिए सेल्यूकस निकेटर के राजदूत के रूप में जो है, सेल्यूकस निकेटर के राजदूत के रूप में जो है कौन आया था? वो आया था चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। कौन आया था? मैगनिस्थीज आया था। कौन आया था? मैगनिस्थीज। इंडिका नामक पुस्तक किसने लिखी? तो ये मैगनिस्थीज ने ही इसकी नाम, इसकी पुस्तक है इंडिका, किसकी? मैगनिस्थीज की। तो आपको याद रखना है कि इंडिका किसकी है? मैगनिस्थीज की। क्वेश्चन ऐसी डायरेक्ट बनेगा, मैगनिस्थीज ने कौन सी पुस्तक लिखी निम्न से, तो बस वहीं से आपको इंडिका जो है ऑप्शन जो है लगाना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, मेगस्थनीज के पुस्तक इंडिका में किसके इतिहास के बारे में। अब ये हमारे जो है क्वेश्चन देखो ये बनता है कि अब जो इंडिका है इसमें किसके इतिहास के बारे में लिखा गया, क्या लिखा गया? तो मौर्य युगीन समाज तथा संस्कृति के बारे में लिखा गया है इसमें, ठीक है। तो हमें यही पता होना चाहिए ना किसकी पुस्तक है और इसमें क्या लिखा गया, तो यही मैं सारे क्वेश्चन जो आपके लिए जो है इसमें कवर हो जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, सीरिया के राजा अंतियोकस, ठीक है, अंतियोकस जो थे सीरिया के राजा के राजदूत का क्या नाम था? क्या नाम है? मतलब जो बिंदुसार के दरबार में भारत आया, जो है दरबार में आया था, डाइमेकस था। क्या नाम था उसका? डाइमेकस, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि जो सीरिया के राजा थे जो बिंदुसार के जो बहुत ही ज़्यादा करीब थे, मतलब इनसे अच्छा जो है ताल्लुकात थे, तो अंतियोकस का राजदूत का क्या नाम था? जो अंतियोकस के जो राजदूत थे तो इनका नाम था डाइमेकस, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, मिस्र के राजा टोलमी फिलेडेल्फस का राजदूत कौन था? ठीक है, मिस्र के जो राजा जो थे टोलमी, इसके जो राजा थे टोलमी, इसके राजदूत का नाम कौन था जो अशोक के दरबार में आया था? डाइनोसियस था। इसका नाम क्या था?
डायोनो, डायोनीसियस, ठीक है, इनका सही नाम क्या है? डायनोसियस। आप ये याद कर लेंगे अच्छे से। भारत का भूगोल नामक पुस्तक किसने लिखी थी? ये टोलमी ने लिखी थी, ठीक है। किसने लिखी थी? टोलमी ने लिखी थी भारत का भूगोल। तो आप याद रखेंगे भारत का भूगोल किसने लिखी है? टॉलमी ने। नेचुरल history नामक पुस्तक, नेचुरल history आप ये याद रखेंगे, नेचुरल history नामक पुस्तक के लेखक जो है पालिनी है। कौन है? पला, पालिनी, ठीक है, प्लेनी, आप इसको याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, चीनी यात्री फाहियान 402 ईस्वी में भारत किसके दरबार में आया था? जो चीनी यात्री था वो चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त द्वितीय के समय आया था। किसके? द्वितीय के समय, चंद्रगुप्त द्वितीय के समय जो है इनके दरबार में आया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, फाहियान ने किस राज्य की जनता को सुखी और समृद्ध बताया था? जो फाहियान था, जो चीनी यात्री था फाहियान, इसने कहाँ कौन सी जनता को सुखी और समृद्ध बताया था? कहाँ की जनता को? जो मध्य प्रदेश की जनता थी, इसको इन्हें सुखी और समृद्ध बताया था कि ये जो है अच्छे जी रहे हैं अपनी ज़िंदगी। हैनस्वांग जो था किसके शासनकाल में भारत आया था? हर्षवर्धन के शासनकाल में हैनस्वांग भारत आया था। तो आप याद रखेंगे फाहियान किसके समय समय चंद्रगुप्त द्वितीय के समय, और हैनस्वांग किसके समय? हर्षवर्धन के समय। तो आपको ये दोनों यात्री जो है याद रखने हैं बहुत अच्छे से। देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, हैनस्वांग भारत में सर्वप्रथम कहाँ पहुंचा? तो कपीशा, अरब, अब जो अफ, अफगानिस्तान है, ठीक है, यहाँ पहुंचा था सबसे पहले ये, ठीक है। तो आप इसको याद रखेंगे कि हैनस्वांग भारत में सर्वप्रथम कहाँ पहुंचा था? कपीशा में पहुंचा था, कपीशा में, जो कि अब अफगानिस्तान में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, हैनस्वांग भारत में कितने वर्षों तक ठहरकर बौद्ध धर्म से संबंधित ग्रंथों का ग्रंथों को उनने एकत्रित किया? तो पंद्रह वर्ष ये रहा यहाँ पर और इनने जो है बौद्ध ग्रंथों को जो है एकत्रित किया था, मतलब इकट्ठा किया था। हैनस्वांग के ब्राह्मण वृत्तांत को क्या कहा जाता? तो सुयुकी। इसका जो है हैनसांग ने जो अपनी पूरी यात्रा का जो विवरण दिया है वो सीयूकी में दिया है। किसमें? सी यू सी यू की में, ठीक है। ये एक इनकी पुस्तक है, क्या है? एक पुस्तक है इनकी। अगला क्वेश्चन, हैनस्वांग के अध्ययन के समय नालंदा विश्वविद्यालय के कुलपति कौन थे? तो जिस बात हैनस्वांग अध्ययन कर रहे थे उस वक्त जो थे नालंदा विश्वविद्यालय के जो कुलपति थे वो कौन थे? वो थे आचार्य शीलभद्र। कौन थे? आचार्य शीलभद्र थे, ठीक है। आप इसको याद रखेंगे, जब हैनसांग अध्ययन कर रहे थे तब नालंदा विश्वविद्यालय के कुलपति कौन थे? आचार्य शीलभद्र थे। अगला क्वेश्चन, बौद्ध धर्म से संबंधित अध्ययन के लिए संयुगन भारत कब आया था? तो ये पंद्रह पाँच सौ अट्ठारह ईस्वी में भारत आया था। कब आया था? पाँच सौ अट्ठारह ईस्वी में भारत आया था, ठीक है। ये किस काय के लिए आए थे? बौद्ध धर्म से संबंधित अध्ययन कर, अध्ययन करने के लिए आए थे, ठीक है। आप इसको देख के बताएंगे ये कहाँ से आए थे।
अगला क्वेश्चन देखिएगा, कौन सा अरबी लेखक महमूद गजनवी के साथ भारत आया? कौन सा अरबी लेखक महमूद गजनवी के साथ जो है भारत आया था? तो ये कौन आया था? अलबरूनी आया था। कौन आया था? अलबरूनी। तो आप इसको याद रखेंगे अच्छे से, अलबरूनी। और अरबनु अलबरूनी की कौन सी पुस्तक है? किताबुल हिंद, तहकीक हिंद नामक पुस्तक जो है इन्होंने लिखी है। अल किताबुल हिंद को ही तहकीक हिंद कहा जाता है, किताबुल हिंद को ही तहकीक हिंद कहा जाता है। ये अलबरूनी की की किताब है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, मार्को पोलो किस देश का यात्री था? मार्को पोलो जो था ये इटली इटली का यात्री था, ठीक है, इटली से आया था ये, ठीक है, मार्को पोलो। अगला क्वेश्चन देखिएगा, इब्न बतूता द्वारा लिखित रहीला, इब्न बतूता ने लिखी थी कौन सी रहीला? ये किस भाषा में लिखी हुई थी? ये अरबी भाषा में लिखी हुई थी। कैसी भाषा में? अरबी भाषा में लिखी हुई थी, ठीक है। इसकी भाषा कैसी थी? अरबी भाषा थी। इब्न बतूता द्वारा जो रहीला लिखी हुई है वो किस भाषा में है? अरबी भाषा में। अगला क्वेश्चन, रहीला नामक पुस्तक में किसका वर्णन किया गया? तो रहीला नामक पुस्तक में जो है किसका वर्णन किया गया? भारतीय उपमहाद्वीप के सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन के बारे में इसमें वर्णन किया गया है, ठीक है। भारतीय उपमहाद्वीप के सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन के बारे में जो है इसमें वर्णन किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, 1333 में इब्न बतूता किसके दरबार में आया था? कब आया था इब्न बतूता? आप इसको याद रखेंगे, 1333 में आया था। किसके दरबार में आया था? यह आया था मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में। किसके? मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में आया था। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कौन सा एक तिब्बती लेखक था जिसने कंगयूर तथा तंगयूर नामक ग्रंथ की रचना की थी? तो ये तारानाथ थे। कौन थे? तारानाथ। और कहाँ के थे? तिब्बत के लेखक थे। ये कहाँ के थे? तिब्बत के। कौन कौन सी लिखी? कंगयूर, तंगयूर, ठीक है, ये दोनों पुस्तकें इन्होंने लिखी, नामक ग्रंथ लिखे, ठीक है, ग्रंथ कहें तो तारानाथ ने लिखे थे। किसने? तारानाथ ने। अगला देखिए क्वेश्चन, सर्वप्रथम भारतवर्ष का जिक्र किस अभिलेख में हुआ है? तो सर्वप्रथम भारतवर्ष का जो जिक्र हुआ है वो कौन सा अभिलेख में हुआ है? तो हाथी गुम्फा अभिलेख में हुआ। कहाँ हुआ है? हाथी गुम्फा अभिलेख में हुआ है। कहाँ हुआ है? हाथी गुम्फा अभिलेख में हुआ है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सर्वप्रथम भारत को इंडिया किसने कहा? तो सर्वप्रथम भारत को जो है इंडिया कहा था वो यूनानियों ने कहा था। किसने किया था? कहा था यूनानियों ने कहा था कि इंडिया को यूनानियों ने कहा था, भारत को इंडिया कहा था यूनानियों ने। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सती प्रथा का पहला लिखित साक्ष्य किस अभिलेख से प्राप्त होता है? तो सती प्रथा का प्रथा का जो पहला लिखित साक्ष्य प्राप्त होता है वो कौन से अभिलेख से प्राप्त होता है? वो एरण अभिलेख से प्राप्त होता है। एरण, ठीक है, एरण अभिलेख से हमें प्राप्त होता है, पता चलता है कि सती प्रथा का जो थी थी यहाँ पर जो है सती प्रथा हुआ करती थी। अगला क्वेश्चन देखिए, सर्वप्रथम दुर्भ दुर्भिक्ष यानी अकाल की जानकारी देने वाला, ठीक है, अकाल की जानकारी देने वाला अभिलेख का नाम क्या है? तो सोहरा सोहगौरा अभिलेख से हमें पता चलता है कि अकाल भी पड़ा था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, रेशम बुनकरों की जानकारी किस अभिलेख से प्राप्त होती है? जो रेशम के बुनकर थे उनकी जानकारी अगर हम देखें तो मंदसौर अभिलेख से पत, पता चलता है हमें। किससे? मंदसौर अभिलेख।
तो रेशम बुनकरों की जानकारी जो हमें मिलती है वो कौन से अभिलेख से मिलती है? मंदसौर अभिलेख से मिलती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, किस कश्मीरी कश्मीरी नवपाषाणिक पुरास्थल से गड्ढा घर का साक्षी मिला? देखिए किस कश्मीरी पौराणिक स्थल से गड्ढा घर का, ठीक है, कौन से घर का? गड्ढा घर का, तो बुजुर्ग होम, बुर्ज होम, बुर्ज होम से जो है <clears throat> इसका साक्ष्य मिले हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, प्राचीनतम सिक्कों को साहित्य में क्या कहा जाता है? तो प्राचीनतम सिक्कों को जो है कशापण कहा जाता है। क्या कहा जाता है प्राचीन ग्रंथों में, साहित्य में कहा क्या कहा जाता है? कशापण कहा जाता है, ठीक है, कशापण। अगला क्वेश्चन देखिए, किन सिक्कों को आहत सिक्का भी कहा जाता? आहत सिक्का कहा जा गया था प्राचीनतम सिक्के को जो है आहत सिक्का कहा गया था। किसको? प्राचीनतम सिक्के को जो है आहत सिक्का कहा गया था। अगला क्वेश्चन, सर्वप्रथम सिक्कों पर लेख किस लिखने का कार्य किन शासकों ने किया? तो सर्वप्रथम सिक्कों पर जो लेख लिखने का जो है कौन से शासकों ने किया था? वो यमन के शासकों ने किया था, ठीक है, उसके ऊपर लिखना। अगला क्वेश्चन देखिएगा, किस गुप्त शासक के शासन के काल में वीणा बजती हुई मुद्रा वाले सिक्के प्राप्त हुए? तो वीणा बजती हुई सिक्कों वाले समुद्रगुप्त, क्योंकि समुद्रगुप्त को जो है वीणा से वीणा बजाते थे, समुद्रगुप्त वीणा बजाते थे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, भारत के किस स्थान से और रोमन सिक्के प्राप्त हुए? किस स्थान से जो है रोमन सिक्के प्राप्त हुए हैं? तो आप बताएंगे अरिकेडु, वर्तमान में जो पेडुचेरी जिसका नाम है, अरिकेडु, अरिकेडु और वर्तमान में जिसको पेंदु पेडुचेरी कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, हाथी गुम्फा अभिलेख का संबंध किस शासक से है? तो हाथी गुम्फा अभिलेख का संबंध जो है वो कलिंग, कलिंग के ज़्यादा कलिंग जो राजा है खरबेल, उनसे है, ठीक है। कलिंग, ये कलिंग लिखा है यहाँ पे, ठीक है, कलिंग के राजा खरबेल से। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए, गिरनार अभिलेख का संबंध किस शासक से है? तो गिरनार अभिलेख का संबंध जो है वो रुद्रदमन से है, रुद्रदामन, रुद्रदमन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, नासिक अभिलेख, नासिक अभिलेख या आप अभिलेख याद रखेंगे अच्छे से, नासिक अभिलेख का निर्माण किसने करवाया था? तो गोमती किसने कराया था? गौतमी बलश्री, गौतमी बलश्री। अगला क्वेश्चन, नासिक अभिलेख से किस राजा के बारे में जानकारी मिलती है? तो नासिक अभिलेख से जो है हमें कौन से राजा से जानकारी मिलती है? गौतमी पुत्र शातकर्णी से। और जो बनवाया था अभिलेख, नासिक अभिलेख जो बनवाया, शिलालेख जो बनवाया था वो गौतमी बलश्री ने बनवाया था। शिलालेख का मतलब होता पत्थरों पर लिखा हुआ शिलालेख, मतलब चट्टानों पर। और ये अभिलेख जो होते हैं, ये अभिलेख होते हैं इस तरीके से कि कहीं जैसे अभिलेख, कहीं स्तंभ अभिलेख भी होते हैं, ठीक है, और या फिर कहीं लिखा हुए किसी चीज़ पे मिल गए कोई अभिलेख तो उसे अभिलेख कहा जाता है।
अगला क्वेश्चन, इलाहाबाद के अशोक स्तंभ पर, देखो यह स्तंभ अभिलेख है, प्रयाग प्रशस्ति, इसको क्या कहा गया? प्रयाग प्रशस्ति स्तंभ लेखन किसके द्वारा करवाया? समुद्रगुप्त के द्वारा जो है इसको लिखवाया गया था। किसके द्वारा लिखवाया गया था इसको? समुद्रगुप्त के द्वारा जो है इसको लिखवाया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, एहोल अभिलेख का संबंध किस शासक से है? तो एहोल अभिलेख का संबंध जो है पुलकेशन द्वितीय से है। किससे है? पुलकेशन द्वितीय से है। अभी एहोल अभिलेख का संबंध किस शासक से है? पुलकेशन द्वितीय से है। अगला क्वेश्चन, अशोक के किस शिलालेख से कलिंग युद्ध का वर्णन मिलता है? तो अशोक के किस, अशोक के किस शिलालेख से कलिंग युद्ध के वर्णन मिलता है? तो तेरहवें अभी जो शिलालेख है, जो तेरहवां शिलालेख है उससे जो है, ठीक है, उससे जो है पता चलता है कि अशोक के कलिंग युद्ध का वर्णन मिलता है। ठीक है, अशोक के कलिंग युद्ध का वर्णन कहाँ से मिलता है? जो तेरहवां अभिलेख है उससे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अशोक के शिलालेख को सर्वप्रथम किसने पढ़ा? तो जेम प्रिंसेप ने पढ़ा था अठारह ईस्वी में जो है जेम प्रिंसेप ने जो है इनके अब ये शिलालेखों को पढ़ा था जेम प्रिंसेप ने। किसने पढ़ा था? जेम प्रिंसेप ने। ठीक है, तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। किसने पढ़ा था? जेम प्रिंसेप ने। अगला क्वेश्चन देखिएगा, प्राचीन लिपियों को पढ़ने का प्रयास सर्वप्रथम किसने किया था? तो प्राचीन प्राचीन लिपियों को पढ़ने का सर्वप्रथम प्रयास जो किया था वो किया था सर विलियम जोन्स ने। किसने किया था? सर विलियम जोन्स ने किया था। ठीक है, सर विलियम्स जोन्स ने किया था। अगला क्वेश्चन देखिएगा, भिटारी अभिलेख का संबंध किस शासक से है? भिटारी अभिलेख, भिटारी अभिलेख का जो है संबंध किस शासक से है? स्कंदगुप्त से है। किससे है? स्कंदगुप्त गुप्त से है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कालिदास के बारे में स, में, में वर्णन किसने, देखिएगा कालिदास, ठीक है, कालिदास के बारे में वर्णन किसमें मिलता है? तो पुलकेशन द्वितीय के एहोल प्रशस्ति में मिलता है। ठीक है, किसका? कालिदास के वर्णन का। कालिदास के वर्णन जो मिलता है वो किसमें? एहोल, एहोल प्रस्तुति में मिलता है। किसमें? एहोल प्रस्तुति में। देखिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है, मंदसौर अभिलेख के रचनाकार कौन थे? मंदसौर अभिलेख के रचनाकार कौन थे? वत्स भट्टी। कौन थे? वत्स भट्टी थे मंदसौर अभिलेख के रचनाकार। अगला अगला क्वेश्चन, मंदसौर अभिलेख का संबंध किस राजा से था? तो मंदसौर अभिलेख का संबंध जो है वो किस राजा से था? वो था मालवा नरेश यशोवर्मन से। किससे था? मालवा के जो नरेश यशोवर्मन से था। अगला क्वेश्चन, ग्वालियर अभिलेख का संबंध किस राजा से था? तो प्रतिहार जो वंश के थे नरेश भोज, इनसे था। किसका था? प्रतिहार वंश के जो थे नरेश भोज, इनसे संबंध था इसका, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हर्षवर्धन के धार्मिक उद्देश्यों से, हर्षवर्धन के धार्मिक उद्देश्यों से किए गए भूमिदान का वर्णन किस अभिलेख में किया गया है? तो ये क्या बांसखेड़ा अभिलेख से। किसमें किया गया है? बांसखेड़ा अभिलेख। हर्षवर्धन के तो धार्मिक उद्देश्यों से जो जो भूमि अनुदान का वर्णन किया गया है, ठीक है, भूमि अनुदान, तो इसका जो है बांसखेड़ा अभिलेख से मिलता है हमें, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, देवपाड़ा अभिलेख, देवपाड़ा अभिलेख का संबंध किस राजा से है? तो ये बंगाल के शासक जो थे विजय सेन, इनसे है, ठीक है, विजय सेन से, बंगाल के शासक विजय सेन से। अगला क्वेश्चन, अशोक के नहर व्यवस्था के बारे में उल्लेख किस अभिलेख से मिलता है? तो गिरनार अभिलेख से। किससे मिलता है? गिरनार, नहर व्यवस्था के बारे में। अगला क्वेश्चन, जिस काल में मनुष्य द्वारा किया गया कोई भी लिखित विवरण नहीं मिलता है उसे कौन सा काल कहा जाता है? जिस काल में मनुष्य द्वारा कोई भी विवरण नहीं मिला, लिखित विवरण नहीं मिला, उसे क्या कहा जाता है? प्रागैतिहासिक काल, प्रागैतिहासिक काल कहा गया है उसे। क्या कहा गया? प्रग-, प्रागैतिहासिक काल। अगला क्वेश्चन, मानव विकास के उस काल को क्या कहते हैं जिसका विवरण लिखित रूप में उपलब्ध है? तो उसे इतिहास कहा जाता है, ठीक है। इतिहास की डेफिनेशन यही समझ लें आप। किस काल के लेख अभी तक नहीं पढ़े जा सके? तो आद्य ऐतिहासिक काल के नहीं पढ़ाए जा, जा सके, जिसको सिंधु घाटी सभ्यता के अभिलेख हैं। अगला क्वेश्चन, पूर्व पाषाण युग के मानव की आजीविका का मुख्य आधार क्या, क्या था? तो मानव जो मुख्य जीव, जीवन का मुख्य आधार जो था वो क्या था? वो शिकार था, ठीक है। शिकार करते थे, वो खा जा करते थे, और क्या करना था इन्हें। आग की खोज किस काल में हुई थी? तो आग की खोज जो हुई थी ये पूरा पाषाण काल में हुई थी, ठीक है। पूरा पाषाण काल में जो है आग की खोज हुई थी। पहिए का आविष्कार किस काल में हुआ? तो नवपाषाण काल में पहिए का आविष्कार हो गया था। नवपाषाण काल में पहिए का आविष्कार हुआ। मनुष्य द्वारा स्थायी निवास का प्रचालन किस काल में हुआ? जो स्थायी निवास, देखिए स्थायी निवास का प्रचालन नवपाषाण काल में हुआ था, क्योंकि कृषि करने लगे थे और कृषि के लिए जो है एक जगह ठहरना पड़ेगा, वरना कृषि कैसे कर पाएंगे।
अगला क्वेश्चन देखिएगा, इतिहासकारों के अनुसार मनुष्य का पहला पालतू जानवर, पहला पालतू जानवर क्या था? तो ये कुत्ते को पहला पालतू जानवर बनाया करते थे, क्योंकि इन्हें अपने घरों की रक्षा करना होती थी, इन्हें अपने घरों की रक्षा भी तो करानी होती थी और भी बहुत सारी चीज़ों में इसका योगदान हुआ। वफादार जानवर हुआ करता था ये, हुआ करता है। मनुष्य ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया? धातु का कौन सी धातु? तांबे का यूज किया, ठीक है, किसका करा? तांबे का। मनुष्य द्वारा बनाया गया सर्वप्रथम औजार कौन सा था? सर्वप्रथम औजार की बात करें तो कुल्हाड़ी बनाई गई थी। अगला क्वेश्चन देखिए, मनुष्य द्वारा बनाया गया सर्वप्रथम हथियार कुल्हाड़ी के साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं? अब इसके साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं? अब यहाँ, यहाँ मिलते हैं। कहाँ? अतिरम्पक्कम तमिलनाडु का एक स्थान है ये, ठीक है, तमिलनाडु का एक स्थान है, यहाँ पे मिलते हैं। कृषि का आविष्कार किस काल में हुआ? तो कृषि का आविष्कार जो हुआ था ये नवपाषाण काल में ही हो गया था, ठीक है। कृषि का आविष्कार जो है नवपाषाण काल में हो गया था, तभी इन्हें स्थायी रहना पड़ा। कृषि के लिए अपनाई गई सबसे प्राचीन फसल कौन सी थी? गेहूं और जौ जो थी ये सबसे प्राचीन फसल थी। गेहूं और जौ सबसे प्राचीन फसल मानी गई। कौन सी? गेहूं और जौ सबसे प्राचीन फसल मानी गई, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन है, कृषि का प्रथम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ? तो सब कृषि का जो सबसे प्रथम जो साक्ष्य था वो मेहरगढ़ से प्राप्त हुआ था। कहाँ से? मेहरगढ़ से। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कि-, किसने सर्वप्रथम अठारह में भारत में पुरापाषाण कालीन औजारों की खोज की? तो रॉबर्ट ब्रुशफुट। कौन से? रॉबर्ट ब्रुशफुट। ये आपको याद रखना है क्वेश्चन, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है ये, आपको याद रखना है। देखिए क्वेश्चन सारे अच्छे हैं और सारे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम की दृष्टि से ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, तो आप इसको याद रखें ज़रूर से ज़रूर। देखिएगा, भारत का सबसे प्राचीन नगर कौन सा था? तो मोहनजोदड़ो सबसे प्राचीन नगर, सबसे प्राचीन नगर जो था मोहनजोदड़ो। अगला क्वेश्चन, सिंधी भाषा में मोहनजोदड़ो को क्या कहा जाता? तो मृतकों का टीला कहा जाता। सिंधी भाषा में मृतकों का टीला कहा जाता मोहनजोदड़ो को, क्योंकि यहाँ पे जो है कब्रें ज़्यादा मिली हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, भारत में मनुष्य संबंधी सबसे पहला प्रमाण कहाँ मिला? मनुष्य का संबंधी जो सबसे पहला नर्मदा घाटी में मिला, ठीक है। मनुष्य का जो सबसे पहला प्रमाण जो मिला था वो नर्मदा घाटी में मिला था। सिंधु सभ्यता का काल क्या है? तो सिंधु सभ्यता काल जो माना जाता है ज़्यादातर वो 2400 ईसा पूर्व से 1700 ईसा पूर्व जो है ये मान्यता है, ठीक है। वैसे तो कई सारे लोगों ने अलग अलग मान्यता दी है, पर सबसे ज़्यादा मान्य जो है वो 2400 ईसा पूर्व से 1700 ईसा पूर्व तक ही मान्य है। सिंधु सभ्यता का काल का निर्धारण किस विश्लेषण पद्धति के द्वारा किया जाता है? तो radio carbon dating, radio carbon का ये सी फोर्टीन के द्वारा जो है इसको उस पर जो है ये कोई ना कोई केमिकल है तो इसको जो है उसके ऊपर डाला जाता है। जो पुरातत्वीय स्थल से जो सामान मिलता है उससे ही पता चलती है कि इसकी कितनी उम्र है। जैसे कि आपने देखा होगा कोई पेड़ है, पेड़ के अंदर ये लाइनें बनी होती हैं, वो उसकी उम्र को दर्शाती हैं, ठीक है। जो पेड़ के अंदर ये लाइनें बनी होती हैं, पेड़ जब कटा हुआ होता है तो आप देखेंगे तो ये इस तरीके गोल गोल से चक्र में दिखेंगे उसमें, तो वो उसकी उम्र के ही चक्रण होते हैं, ठीक है। इसी तरीके से ये कार्बन डेटिंग है, ये कार्बन डेटिंग कहा जाता है इसे, रेडियो कार्बन सी फोर्टीन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, हड़प्पा हड़प्पा की खोज किसने की थी? तो हड़प्पा की खोज जो की थी आपके लिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, राय बहादुर दयाराम साहनी। कौन थे? दयाराम साहनी ने जो है हड़प्पा की खोज की थी 1921 में। देखिए इसको थोड़ा रिलेट भी करके मैं बताता हूँ, देखो आपको कैसे होता है। हड़प्पा, हड़प गया, दया भी नहीं आई थोड़ी सी भी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, सिंधु सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह कौन सा था? देखिए सिंधु सभ्यता का जो प्रमुख बंदरगाह था वो था लोथल, गुजरात में, ठीक है, लोथल गुजरात में। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सिंधु सभ्यता का स्थल कालीबंगन किस राज्य में है बताइएगा? ये राजस्थान में है, ठीक है, कालीबंगन कहाँ पर है? राजस्थान में। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा अन्नागार मतलब अनाज का भंडारण कहाँ पर मिला? मोहनजोदड़ो से मिला, ठीक है। अनागार जो क्या कहाँ मिला? मोहनजोदड़ो से मिला। सोमा क्वेश्चन देखिएगा, सिंधु घाटी सभ्यता में अग्निकुंड कहाँ से प्राप्त हुआ? तो अग्नि अग्निकुंड जो प्राप्त हुआ ये लोथल और कालीबंगन से प्राप्त हुआ, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सिंधु घाटी सभ्यता में नर्तकी की एक कांस्य मूर्ति कहाँ से मिली है? नर्तकी की एक कांस्य मूर्ति जो मिली है वो मिली है आपको मोहनजोदड़ो से, ठीक है। कहाँ से मिली है? मोहनजोदड़ो से, इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सिंधु सभ्यता के लोगों ने नगरों तथा घरों को बनाने में कौन सी पद्धति अपनाई थी? तो ग्रिड पद्धति अपनाई थी। देखिए ग्रिड पद्धति कौन सी होती है, इसको ग्रिड पद्धति कहते हैं, इसको ग्रिड पद्धति कहते हैं, ठीक है, इसको ग्रिड पद्धति कहते हैं। समकोण पर जो काटती है वो ग्रिड पद्धति कहलाती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सिंधु सभ्यता में मुख्य फसल कौन सी थी? तो मुख्य फसल मैंने आपको बता दी जौ और गेहूं थी। सिंधु सभ्यता के लोग मिठास के लिए किसका प्रयोग करते थे? शहद का करते होंगे, जाहिर सी बात है। अगला क्वेश्चन, मोहनजोदड़ो की खोज किसने की थी? तो राखल दास बनर्जी ने 1922 में की थी, एक साल बाद, ठीक है। राखल दास बनर्जी ने की थी 1922 में, और हड़प्पा की खोज दयाराम साहनी ने 1921 में, तो आप इसको याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, आर्यों द्वारा निर्मित सभ्यता कौन सी थी? आर्यों के द्वारा जो बनाई गई सभ्यता थी वो कौन सी थी? वो थी आपकी ग्रामीण सभ्यता। कैसी थी? ग्रामीण सभ्यता थी। आर्यों की भाषा कौन सी थी? संस्कृत भाषा थी आर्यों की, ठीक है। तो आप ये याद रखेंगे कि आर्यों की भाषा कैसी थी? संस्कृत थी। क्वेश्चन बनता है ये। अगला क्वेश्चन देखिएगा, आर्यों का समाज किस किस प्रकार का था? तो पितृ प्रधान था। कैसा था? पितृ प्रधान।
एक होता मातृ प्रधान, एक होता पितृ प्रधान। मतलब पितृ प्रधान का मतलब जानते हैं आप, पिता की ही चलेगी, ठीक है, किसकी चलेगी? पिता की। अगला क्वेश्चन, वैदिक सभ्यता में जीवन भर अविवाहित रहने वाली महिलाओं को क्या कहा जाता था? अमाजू कहा जाता था। जो जीवन भर ये अविवाहित रहती थी, जिनको आज हम क्या कहते हैं? कुंवारी। अगला क्वेश्चन, आर्यों का मुख्य पेय पदार्थ क्या था? सोमरस था। ये ये कोई एक पेड़ से निकलता था कुछ ना कुछ, सोमरस हुआ करता था, ये जो इनका पेय पदार्थ था। जाहिर सी बात है नशा भी होगा इसके अंदर। आर्यों के मनोरंजन का मुख्य साधन क्या था? संगीत। रथ दौड़ाते थे, घुड़दौड़ हुआ करती थी, तो इनके प्रमुख साधन थे मनोरंजन के ये। आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? पशुपालन और कृषि था, ये दोनों बस इनके व्यवसाय थे, ठीक है। सोलह जनपदों के बारे में किस बौद्ध ग्रंथ में जानकारी मिलती है? तो ये सोलह जनपद जो हुए महाजनपद, इनकी जानकारी हमें अंगुत्तर निकाय से मिलती है। कहाँ से? अंगुत्तर निकाय से। <clears throat> कहाँ से मिलती है? अंगुत्तर निकाय से मिलती है। मगध की राजधानी कहाँ थी? तो राजगृह। कहाँ थी? मगध की राजधानी क्या थी? राजगृह। तो आप इसको देखो, मगध की राजधानी राजगृह, तो आप इसको याद रखेंगे बहुत अच्छे से, ठीक है। गंधार, गंधार की तक्षशिला, ठीक है। जैन धर्म के संस्थापक एवं प्रथम तीर्थंकर कौन थे? तो ऋषभदेव थे। आप ध्यान रखेंगे, जैन धर्म के प्रथम संस्थापक और संस्थापक और प्रथम तीर्थंकर कौन थे? ऋषभदेव थे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, जैन धर्म के चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर कौन थे? तो महावीर थे। तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, इनको नहीं भूलना है बिल्कुल भी आपको। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। देखिएगा अगला क्वेश्चन है आपका, महावीर का जन्म 540 ईसा पूर्व में हुआ था। कहाँ हुआ था? कुंडलग्राम में हुआ था, ठीक है, वर्तमान में जिसका नाम है वैशाली। अगला क्वेश्चन, महावीर का बचपन का नाम क्या था? वर्ध वर्धन वर्धमान, ठीक है, क्या नाम था? वर्धमान। महावीर के बचपन का नाम क्या था? वर्धमान। अगला क्वेश्चन, महावीर का जन्म अनुयायी कौन थे? महावीर के प्रथम अनुयायी कौन थे? तो जाम जमाली थे। ये क्या थे? जमाली, जमाली, जो बाद में जो है बाद में जो है क्या बन गए थे?
महावीर के दामाद बन गए थे, ठीक है, दामाद बन गए थे कौन? जमाली। अगला क्वेश्चन देखिएगा, महावीर के अनुयायियों को क्या कहा जाता था? तो निग्रंथ कहा जाता था, निग्रंथ। क्या कहा जाता था? महावीर के अनुयायियों को क्या कहा जाता था? निग्रंथ कहा जाता था। अगला क्वेश्चन, प्रथम जैन संगीति, प्रथम जैन संगीति कहाँ हुई थी? तो पाटलिपुत्र में हुई थी 300 ईस्वी में, ईसा पूर्व में। कब हुई थी? पाटलिपुत्र में। प्रथम जैन संगीति कहाँ हुई थी? पाटलिपुत्र में। अगला, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण किस धर्म के तीन रत्न हैं? जैन धर्म के। अगला क्वेश्चन, बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? तो बौद्ध धर्म के जो संस्थापक थे वो थे गौतम बुद्ध, ठीक है, तो आप इसको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, एशिया का ज्योतिष पुंज, लाइट ऑफ एशिया किसे कहा जाता है? गौतम बुद्ध को कहा जाता है लाइट ऑफ एशिया। अगला क्वेश्चन, गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ? तो गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में कपिलवस्तु के लुम्बिनी वन में। कहाँ ये हुआ था, ठीक है, आपको याद रखना। गौतम बुद्ध का बचपन का नाम सिद्धार्थ था। गौतम बुद्ध की पत्नी तथा पुत्र का नाम क्या था? यशोधरा, और पुत्र का नाम था राहुल। अगला क्वेश्चन, गौतम बुद्ध के को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ, किस पेड़ के नीचे? पीपल के वृक्ष के नीचे हुई थी, ठीक है, बोधि वृक्ष कहा जाता है इसे। अगला क्वेश्चन, बौद्ध धर्म को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? बोध गया में हुई थी। कहाँ हुई थी? बोध गया में ज्ञान की प्राप्ति। अगला क्वेश्चन, बौद्ध धर्म ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ पर दिया? सारनाथ में दिया था, ठीक है, प्रथम उपदेश कहाँ पर दिया था? सारनाथ में। बौद्ध धर्म की मृत्यु को बौद्ध धर्म में क्या कहा जाता है? बौद्ध धर्म की अगर मृत्यु हुई थी तो उन्हें महापरिनिर्वाण कहा गया। पूछ लेंगे परि महापरिनिर्वाण क्या है, तो ये बौद्ध गौतम बुद्ध की मृत्यु को बौद्ध धर्म में कहा जाता है, ठीक है, बौद्ध धर्म में कहा जाता है महापरिनिर्वाण। मृत्यु क्या कहा जाता है? महापरिनिर्वाण। गौतम बुद्ध की मृत्यु कब हुई? तो गौतम बुद्ध की जो मृत्यु हुई थी चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में कुशीनगर में हुई थी। कहाँ हुई थी? कुशीनगर। अब जो है देवरिया उत्तर प्रदेश नाम है, ठीक है। पहले कुशीनारा में थी, पहले कुशीनारा कहा जाता था देवरिया को, ठीक है, उत्तर प्रदेश में है ये। अगला क्वेश्चन, किसके किसके शासनकाल में प्रथम बौद्ध संगीति हुई थी? प्रथम बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में हुई थी? अजातशत्रु के, ठीक है। अगला क्वेश्चन, प्रथम बौद्ध प्रथम बौद्ध संगीति कब हुई? तो प्रथम बौद्ध संगीति हुई थी चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में राजगृह में, ठीक है, प्रथम बौद्ध संगीति हुई थी, ठीक है, और किसके शासनकाल में हुई थी? अजातशत्रु के, ठीक है। तो तीनों क्वेश्चन एक ही दूसरे से रिलेटेड हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रथम बौद्ध संगीति के अध्यक्ष कौन थे? देखिए अध्यक्ष की बात कर ली गई तो ये अध्यक्ष महाकश्यप थे। तो ये ये चार ये तीनों आपको ये है, वे चारों जो है आपको इस तरीके से याद रखनी है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, द्वितीय बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी? द्वितीय बौद्ध संगीति तो ये वैशाली में हुई थी। कब हुई थी? तीन सौ तिरासी ईस्वी में। द्वितीय बौद्ध संगीति के शासन का शासनकाल था, था कालाशोक का था। और द्वितीय बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? सभा कामी ने की थी, ठीक है। तो ये पूरी डिटेल मिल गई आपको।
ये तीन क्वेश्चन एक है, ये तीन क्वेश्चन एक है, ठीक है। अगला अगला क्वेश्चन देखिएगा, सम्राट अशोक के शासनकाल में पाटलिपुत्र में कौन सी बौद्ध संगीति हुई थी? तो तृतीय बौद्ध संगीति हुई थी। कौन सी? तृतीय बौद्ध संगीति 255 ईसा पूर्व में। कब? 255 ईसा पूर्व में सम्राट अशोक के शासनकाल में। कहाँ हुई थी? शासन, किसके शासनकाल में? अशोक सम्राट के शासनकाल में हुई थी, पाटलिपुत्र में, पाटलिपुत्र में, ठीक है। कनिष्क के शासनकाल में कुंडलवन को कुंडल वन, वन में जो कनिष्क का शासनकाल था, कुंडल वन में कौन सी कौन सी बौद्ध संगीति हुई थी? चतुर्थ बौद्ध संगीति, चौथी, और प्रथम शताब्दी में हुई थी, ठीक है। तो आप इसको याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, नंद वंश का अंतिम शासक कौन था? नंद वंश का अंतिम शासन धनानंद था। मौर्य वंश की स्थापना किसने की? चंद्रगुप्त मौर्य ने की। इसको हरा मारकर, हराकर, मारकर। चंद्रगुप्त मौर्य किस धर्म का अनुयायी था? जैन धर्म का अनुयायी था। चंद्रगुप्त मौर्य का विवाह किसकी पुत्री कर्नेलिया से हुआ? मतलब किसकी पुत्री से हुआ था? सेल्यूकस निकेटर की पुत्री से हुआ था, हेलेना, इनका नाम था हेलेना। चंद्रगुप्त मौर्य के बाद मगध साम्राज्य का राजा कौन बना? बिंदुसार, ठीक है, कौन बना? बिंदुसार। अमित्रघात के नाम से किसे जाना जाता है? बिंदुसार को कहा जाता है। अमित्रघात, अमित्रघात के नाम से किसको जाना जाता है? बिंदुसार को। बिंदुसार के बाद मगध साम्राज्य की गद्दी पर कौन बैठा था? अशोक बैठा था। किसके? बिंदुसार के बाद मगध साम्राज्य की गद्दी पर कौन बैठा? अशोक। अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अपने पुत्र महेंद्र और पुत्र संघमित्रा को कहाँ भेजा था? तो श्रीलंका में भेजा था। कहाँ भेजा था? श्रीलंका। 1750 ईस्वी में अशोक के शिलालेखों की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? पाद्रे पाद्रेटी फेंथेलर ने की थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अशोक के किस शिलालेख में धम्म की व्यवस्था की गई? धम्म, ये ग्यारहवें शिलालेख में धर्म, धर्म का मतलब धर्म का प्रचार, ठीक है, धम्म नीति अपनाई थी। अशोक के शिलालेखों की संख्या कितनी है? चौदह है। शिलालेखों की संख्या चौदह। अशोक के स्तंभों की शिला, अशोक के स्तंभ लेखों की संख्या सात है। सिकंदर किसका शिष्य था? अरस्तु का। सिकंदर किसका शिष्य था? अरस्तु का। सिकंदर का सेनापति कौन था? सेल्यूकस निकेटर। सिकंदर का सेनापति कौन था? सेल्यूकस निकेटर। शुंग वंश की स्थापना किसने की थी? शुंग वंश की स्थापना पुष्यमित्र शुंग ने की थी। शुंग वंश का अंतिम शासक कौन था? देवभूति। शुंग वंश का अंतिम शासक कौन था? देवभूति। कण्व वंश की स्थापना किसने की थी? वासुदेव ने। कण्व वंश का अंतिम शासक कौन था? सुशर्मा, सुशर्मन।
सातवाहन की स्थापना किसने? शिमुक ने की थी, शिमुक ने। भारत पर आक्रमण करने वाले विदेशी आक्रमण का इस प्रकार इस प्रकार है कि यूनानी, ठीक है, उसके बाद शक, पहलव, कुषाण, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? श्रीगुप्त। गुप्त वंश का प्रथम सम्राट कौन था? गुप्त वंश का संस्थापक श्रीगुप्त, प्रथम सम्राट जो था कौन था? चंद्रगुप्त प्रथम। गुप्त गुप्त संवत की शुरुआत किसने की? तो चंद्रगुप्त प्रथम ने की थी गुप्त संवत अठहत्तर ईस्वी, ठीक है। हीनयान तथा महायान धर्म दो भागों में बटा, बौद्ध धर्म का, बौद्ध धर्म का धर्म का जो हीनयान और महायान दो शाखाओं में बट गया था। चंद्रगुप्त प्रथम के बाद गुप्त वंश का शासक कौन था? समुद्रगुप्त। कौन था? समुद्रगुप्त। किसके बाद में? चंद्रगुप्त के बाद में, ठीक है, कौन बना? समुद्रगुप्त। बहुत ज़्यादा प्रतापी शासक, बहुत ज़्यादा योद्धा। किस शासक को भारत का नेपोलियन कहा जाता? समुद्रगुप्त को कहा जाता, क्योंकि सुना है इसके घोड़ों ने सौ समुद्र का पानी पिया था। हरिषेण किसके दरबार में कवि थे? तो हरिषेण जो थे समुद्रगुप्त के दरबारों के कवि थे हरिषेण। और युद्ध संधि भी यही कराते थे, मतलब समझौता भी यही कराते थे। कनिष्क किस वंश का शासक था? कुषाण वंश का था कनिष्क। कनिष्क किस कौन से वंश का शासक था? कुषाण वंश का। गंधार शैली, मथुरा शैली का विकास किसके शासनकाल में हुआ था? कनिष्क के शासनकाल में हुआ था। गंधार शैली और मथुरा शैली का विकास जो हुआ था। किसे भारत का या आइंस्टीन कहा जाता है? नागार्जुन को भारत का आइंस्टीन कहा जाता है। माध्यमिक सूत्र की रचना किसने की थी? माध्यमिक सूत्र की रचना की थी नागार्जुन ने। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? कुमार गुप्त ने की थी, ठीक है। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? कुमार गुप्त ने। गुप्त वंश का अंतिम शासक कौन था? विष्णुगुप्त था। अंतिम शासक किसका? गुप्त वंश का। गुप्त काल, गुप्त काल में ऐसे भूमि जो जोतने योग्य नहीं है उसे कहा जाता था सिल कहा जाता था उसे। गुप्त काल में ग्राम समूह को छोटी इकाई को क्या कहा जाता? पेट कहा जाता था। ग्राम समूह की छोटी इकाई को, ठीक है, पेट कहा जाता था। जो भी भूमि जोतने योग्य नहीं थी उसे सिल कहा जाता था। गुप्त काल में कौन सा शहर सर्वाधिक महत्वपूर्ण व्यापार केंद्र था? सर्वाधिक शहर कौन सा महत्वपूर्ण था? तो उज्जैन था, ठीक है। गुप्त काल में स्वर्ण मुद्राओं को क्या कहा जाता? दिनार कहा जाता था।
गुप्त सम्राट के अनुयायी अनुयायी थे वैष्णव धर्म के। कैसे, कौन से धर्म के थे? वैष्णव धर्म के अनुयायी थे। धन्वंतरी किसके दरबार में आयुर्वेदाचार्य थे? धन्वंतरी, ठीक है, आज भी इनके जो है प्रोडक्ट आते हैं चंद्रगुप्त सेकंड के। अगला क्वेश्चन देखिएगा, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में संस्कृत भाषा के सबसे प्रसिद्ध कवि कौन थे? तो कालिदास थे। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, गुप्त काल में लिखित पुस्तक पंचतंत्र के लेखक कौन थे? विष्णु शर्मा। कौन थे? विष्णु शर्मा। सूर्य सिद्धांत नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? तो आर्यभट्ट ने की थी। किसने की थी? आर्यभट्ट ने की थी। कौन से? सूर्य सिद्धांत नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? आर्यभट्ट ने की थी। भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग किसे कहा किसे कहा जाता है? तो भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग जो कहा है वो गुप्त काल को कहा जाता है। कौन से को? गुप्त काल को कहा जाता है, ठीक है। कौन से को कहा जाता है? गुप्त काल को। अगला क्वेश्चन, अभिज्ञान शकुंतलम के लेखक कौन है? तो अभिज्ञान शकुंतलम के जो लेखक है वो है कालिदास, ठीक है। अभिज्ञान शकुंतलम के जो लेखक है वो कौन है? वो है कालिदास। अभिज्ञान शकुंतलम के जो लेखक हैं वो कौन है? वो है कालिदास, ठीक है। अभिज्ञान शकुंतलम। अगला क्वेश्चन, पल्लव वंश का संस्थापक कौन था? तो सिंह विष्णु। पल्लव वंश का संस्थापक कौन था? सिंह विष्णु। पल्लव वंश का संस्थापक कौन था? सिंह विष्णु। अगला क्वेश्चन, पल्लव वंश की राजधानी कहाँ हुआ करती थी? कांचीपुरम में हुआ करती थी। कहाँ? कांचीपुरम में। महेंद्र वर्मन प्रथम, नरसिंह वर्मन प्रथम, परमेश्वर वर्मन प्रथम, नरसिंह वर्मन द्वितीय तथा नंदी वर्मन द्वितीय किस वंश के संस्थापक थे? सारे के सारे ये पल्लव वंश के थे, ठीक है। किसके? पल्लव वंश के। अगला, मत विलास प्रहासन की रचना किसने की थी? मत विलास विलास प्रहासन की जो है रचना की, प्रहासन की रचना महेंद्र वर्मन ने की थी। किसने की थी? महेंद्र वर्मन ने। अगला क्वेश्चन, महाबलीपुरम का एकाश एकाशीय मंदिर का निर्माण किसने कराया था? एकाशी का मतलब होता है एक ही चट्टान से बना हुआ। नरसिंह नरसिंह वर्मन प्रथम ने करवाई थी, ठीक है। एक ही चट्टान को काट कर बनाया गया हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कांचीपुरम के कैलाश मंदिर का निर्माण किसने कराया था? कांचीपुरम में जो कैलाश मंदिर है इसका निर्माण किसने कराया था? नरसिंह वर्मन द्वितीय ने करवाया था। ये प्रथम ने कराया था कैलाश में, और ये कैलाश जो कांचीपुरम का जो मंदिर है कैलाशनाथ मंदिर, इसे नरसिंह वर्मन द्वितीय ने कराया था। कांचीपुरम के मुक्तेश्वर मंदिर, जो काशीपुरम के मुक्तेश्वर मंदिर है, इसमें बैकुंठ पेरुमल मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो नंदी वर्मन द्वितीय ने करवाया था। किसने? नंदी वर्मन द्वितीय ने करवाया इसका निर्माण।
अगला क्वेश्चन देखिएगा, पल्लव वंश का अंतिम शासक कौन था? तो पल्लव वंश का अंतिम शासक था अरा, अराजित वर्मन, अराजित वर्मन, ठीक है। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक कौन था? दंती दुर्ग। कौन था? दंती दुर्ग। राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक था ये दंती दुर्ग। अगला क्वेश्चन, कृष्ण प्रथम, गोविंद प्रथम, अमोघ वर्ष, कृष्ण द्वितीय, इंद्र द्वितीय, कृष्ण तृतीय, इस वंश के संस्थापक राष्ट्रकूट वंश के सारे के सारे कौन है? राष्ट्रकूट वंश के जो थे राजा थे। राष्ट्रकूट वंश की की राजधानी कहाँ हुआ करती थी? मनकिर, मनकिर में या मान्य खेत, ठीक है, मनकिर या मान्य खेत। राष्ट्रकूट वंश का प्रथम शासक कौन था? ध्रुव। राष्ट्रकूट वंश का प्रथम शासक ध्रुव था, ठीक है। किस राष्ट्रकूट शासक ने प्रतिहार वंश के नागभट द्वितीय को पराजित किया था? तो गोविंद द्वितीय ने। अगला क्वेश्चन, किसे राष्ट्रकूट शासक ने प्रतिहार वंश के शासक वत्सराज एवं पाल वंश के शासक धर्मपाल को पराजित किया था? ध्रुव। ध्रुव जी ने जो है इसको पराजित किया था, ठीक है, ध्रुव को पराजित किया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन, किस राष्ट्रकूट वंश के शासनकाल में अरब निवासी अल मसूदी भारत आया था? तो इंद्र द्वितीय। ये राष्ट्रकूट वंश के जो है शासनकाल था इस वक्त, और इंद्र द्वितीय जो है अल मसूदी भारत आया था, ठीक है। कहाँ का? अरब का निवासी अल मसूदी। हर्यक वंश का संस्थापक कौन था? हर्यक वंश का संस्थापक था बिंदुसार। राष्ट्रकूट वंश का अंतिम शासक कौन था? तो कृष्ण द्वितीय जो थे राष्ट्रकूट वंश के जो है अंतिम शासक थे, कृष्ण द्वितीय राष्ट्रकूट वंश के अंतिम शासक। महाराष्ट्र में स्थित एलोरा एलिफेंटा गुफाओं का निर्माण किस शासक के शासनकाल में हुआ? तो राष्ट्रकूट वंश के शासक में शासनकाल में हुए, राष्ट्रकूट वंश के शासनकाल में। कल्याणी के चालुक्य वंश की स्थापना किसने की थी? तो कल्याणी के चालुक्य वंश की स्थापना तेलब सेकंड ने की थी। किसने? तेलब सेकंड ने। अगला क्वेश्चन देखिएगा, प्रतापी प्रतापी के चालुक्य प्रताप सॉरी बतापी के चालुक्य वंश की स्थापना, बतापी के चालुक्य वंश की स्थापना राजा जयसिंह ने की थी। किसने की थी? राजा जयसिंह ने की थी बतापी के चालुक्य वंश की स्थापना।
पुलकेशन प्रथम, पुलकेशन द्वितीय, विजय द्वितीय तथा कीर्तिवर्मन वंश के राजा थे। तो चालुक्य वंश जो, चालुक्य वंश जो वातापी, ठीक है, वातापी के चालुक्य वंश के थे कौन? ये थे पुलकेशन प्रथम, पुलकेशन द्वितीय, विजय द्वितीय, कीर्तिवर्मन वंश के जो थे कौन थे? राजा थे। कौन से? चालुक्य वंश के थे। और कहाँ के थे? वातापी के। विक्रमादित्य तेलप से, से विक्रमादित्य फाइव सिक्स, ठीक है, तेलप द्वितीय सोमेश्वर किस वंश के राजा थे? तो चालुक्य वंश के थे ये, जो कल्याणी, कल्याणी के चालुक्य वंश। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बेंगी के चालुक्य वंश के संस्थापक कौन थे? बेंगी के चालुक्य वंश के संस्थापक जो थे वो थे विष्णुवर्धन। विष्णुवर्धन जो थे बेंगी के चालुक्य वंश के संस्थापक थे। अगला क्वेश्चन, चोल वंश के संस्थापक कौन था? जो चोल वंश के संस्थापक जो था वो था विच्चिय न्यायालय। सॉरी ये गलत लिखा है, यहाँ पर होगा विजाल्य, ठीक है, विजाल्य था, ठीक है, तो आपका सही आंसर हो जाएगा विजाल्य। अगला क्वेश्चन, चोल वंश के राजधानी कहाँ हुआ करती थी? तो तंजावुर में हुआ करती थी, ठीक है, तंजावुर में जो है चोल वंश की राजधानी हुआ करती थी। परांतक प्रथम, राज राज प्रथम, राजेंद्र प्रथम तथा कुलोत्तुंग किस वंश के राजा थे? तो चोल वंश के राजा थे ये। अगला क्वेश्चन, तंजौर के, तंजौर का राजराजेश्वर शिव मंदिर का निर्माण, तो तंजौर में राजराजेश्वर शिव मंदिर का निर्माण जो है वो किसके द्वारा? राज, राज प्रथम के द्वारा कराया गया था। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन, चोल काल में किस, किसी विश्वविद्यालय के रखरखाव की भूमि को क्या कहा जाता था? शाला भोग कहा जाता था उसको। चोल काल के किसी विश्वविद्यालय के रखरखाव की भूमि को, की भूमि को, ठीक है। चोल वंश का अंतिम राजा कौन था? तो चोल वंश का अंतिम राजा जो था वो कौन था? राजेंद्र तृतीय था। कौन था? राजेंद्र तृतीय जो था चोल वंश का अंतिम राजा था। अगला क्वेश्चन, चोल काल में सोने के सिक्के क्या कहलाते थे? चोल काल में सोने के सिक्के क्या कहलाते थे? तो ये कहलाते कं, कल, कलंजू, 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 ठीक है, कलंजू कहलाते थे। नटराज प्रतिमा किस काल की एक उत्कृष्ट कला है? तो चोल काल की जो है उत्कृष्ट कला है कौन सी? नटराज की प्रतिमा, ठीक है, आपने देखी होगी। चोल काल में विष्णु के उपासक क्या कहलाते थे? अलवार कहलाते थे, अलवार। चोल काल में विष्णु के उपासक कहलाते थे अलवार। चोल काल में शिव के उपासक कहलाते थे नयनार। पाल वंश के प्रथम संस्थापक कौन थे? गोपाल। पाल वंश की राजधानी कहाँ हुआ करती थी? मुंगेर में, मुंगेर।
धर्मपाल, देवपाल, नारायणपाल, महिपाल, नागपाल, न्यायपाल किस वंश के राजा थे? तो ये पाल वंश के राजा हुआ करते थे। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? धर्मपाल ने की थी विक्रमशिला विश्वविद्यालय की, ठीक है। ओतंगपुरी बिहार के प्रसिद्ध बौद्ध मठ का निर्माण किसने करवाया था? तो देवपाल ने कराया था ये। पाल शासक किस धर्म के अनुयायी थे? तो बौद्ध धर्म के अनुयायी थे। पाल शासक जो थे वो बौद्ध धर्म के अनुयायी थे। नालंदा में एक बोधि विहार बनवाने के लिए किस राजा ने पांच गांव दान में दिए थे? तो देवपाल ने दिए थे पांच गांव दान में। किसने दिए थे? देवपाल ने पांच गांव दान में दे दिए थे। पृथ्वीराज रासो की रचना किसने की थी? तो चंद्रवरदाई ने की थी। पृथ्वीराज रासो की रचना किसने की थी? चंद्रवरदाई ने की थी। दोस्तों प्राचीन इतिहास हमारा कंप्लीट। अब आप दे, अब हम देखेंगे मध्यकालीन इतिहास। क्या देखेंगे हम? मध्यकालीन इतिहास शुरू करेंगे। अब देखिएगा किस किसके नेतृत्व में अरबों ने भारत पर पहला आक्रमण करा? तो किसके नेतृत्व में भारत में भारत पर पहला आक्रमण हुआ? मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में जो है पहला आक्रमण हुआ। कहाँ? भारत पर। अरबों ने सिंध को किस वर्ष जीता? तो अरबों ने जो है सिंध को सिंध को किस वर्ष जीत लिया? सत्रह सौ बारह ईस्वी में जो है जीत लिया। अरबों के आक्रमण के समय सिंध का राजा कौन था? तो सिंध का राजा था दाहिर। कौन था? दाहिर था, हुआ करता था सिंध का राजा। नौ सौ बत्तीस ईस्वी में किसने गजनी नामक साम्राज्य की स्थापना की? तो अल्पतगीन ने जो है गजनी नामक की राज्य की स्थापना, साम्राज्य की स्थापना की थी, वो की थी अल्पतगीन ने। प्रथम तुर्क आक्रमण के समय पंजाब का शासक कौन था? तो जयपाल हुआ करता था। कौन हुआ था? प्रथम तुर्क तुर्क आक्रमण के समय पंजाब का शासक पूछा जा रहा है, तो आप इन शब्दों पर ध्यान दें। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सुबुक्तगीन कौन था? तो सुबुक्तगीन था अल्पतगीन का दामाद। सुबक सुबुक्तगीन कौन था? अल्पतगीन का दामाद हुआ करता था। सुबुक्तगीन कौन था? अल्पतगीन का दामाद हुआ करता था। अगला क्वेश्चन देखिएगा, महमूद गजनबी गजनी किसका पुत्र था? तो महमूद गजनी जो था सुबुक्तगीन का पुत्र था। किसका? सुबुक्तगीन का पुत्र था। आप इसको याद रखेंगे। और सुबुक्तगीन कौन था? वो अल्पतगीन का दामाद था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखें, बगदाद के किस खलीफा ने महमूद गजनी को यामीन उद-दौला तथा यामीन उल उल्लाह की उपाधि दी थी? तो अल अल आदिर बिल्लाह, अल आदिर बिल्लाह। ठीक है, अगला क्वेश्चन, महमूद गजनी ने पहली बार भारत पर आक्रमण किया 1000 ईस्वी में जो है इन्होंने आक्रमण किया था महमूद गजनी गजनी ने। किस पर? भारत पर। पहला पहली बार आक्रमण, पहली बार भारत पर आक्रमण किया था इन्होंने, ठीक है, 1000 में। महमूद गजनी ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किए? कितनी बार? सत्रह बार किए। महमूद गजनी ने भारत, महमूद गजनी ने पंजाब के किस राजा राजा राज जयपाल को कब आक्रमण किया था? तो 1001 में जो है इन्होंने करा था, ठीक है। महमूद गजनी ने, महमूद गजनी ने जो है सोमनाथ मंदिर पर किस साल 1125 ईस्वी में जो है आक्रमण किया था। महमूद गजनी ने भारत में इतनी बार आक्रमण किया, वो इसकी वजह यही थी कि ज़्यादा से ज़्यादा धन लूटना, ठीक है, और दोबारा से उन लोगों को छोड़ देना कि जाओ तुम जो है दोबारा काम करो, दोबारा पैसा कमाओ, हम दोबारा लूटने आएंगे। महमूद गजनी ने 1027 में अंतिम भारतीय आक्रमण किसके विरुद्ध किया था? तो जाटों के विरुद्ध किया था। किसके विरुद्ध किया था? जाटों के विरुद्ध। सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला प्रथम शासक कौन था? तो महमूद गजनी था, सुल्तान की उपाधि धारण की थी। अगला, अलबरूनी फिरदौसी उतबी, अलबरूनी फिरदौसी उतबी फारूकी किसके दरबारी कवि थे? तो ये महमूद गजनवी के चारों के चारों कवि जो थे महमूद गजनवी के थे। आप याद रखेंगे अलबरूनी फिरदौसी उतबी फारूकी, अलबरूनी फिरदौसी उतबी फारूकी ये किसके दरबारी कवि थे? ये महमूद गजनबी गजनी के जो थे दरबारी कवि थे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, महमूद गजनी की मृत्यु कब हुई थी? तो ये 1030 में मृत्यु हुई थी महमूद गजनी की। अगला क्वेश्चन, शहाबुद्दीन मोहम्मद गोरी ने भारत पर पहला आक्रमण किया था। शहाबुद्दीन मोहम्मद गोरी ने भारत पर पहला आक्रमण 1175 में किया था, तो आप इसको याद करेंगे, याद रखेंगे। 1911 में तराइन का प्रथम युद्ध किसके बीच लड़ा गया? तो 1911 में जो था प्रथम तराइन का प्रथम युद्ध जो लड़ा गया था वो शहाबुद्दीन मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के साथ में लड़ा गया था। और तृतीय युद्ध जो लड़ा गया था, भाई सॉरी द्वितीय युद्ध जो लड़ा गया था वो भी इन्हीं के बीच लड़ा गया था, पर उसमें क्या हुआ था, इसमें पृथ्वीराज चौहान जीत जाता है प्रथम युद्ध में, द्वितीय युद्ध में गोरी जीत जाता है, ठीक है। और ये कब हुआ था? ग्यारह सौ बयानवे में, एक साल ही के बाद ही हो गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, तराइन के प्रथम युद्ध में किसकी पराजय हुई? तो हारा कौन? तराइन के प्रथम युद्ध में जो हारा था वो था मोहम्मद गोरी, ये हारा था।
ठीक है, मोहम्मद गोरी तथा पृथ्वीराज चौहान के बीच तराइन का तृतीय युद्ध कब हुआ? तो उन्नीस सौ बयानवे मैंने अभी आपको बताया, तृतीय द्वितीय युद्ध जो हुआ था, द्वितीय युद्ध दोबारा हुआ था इनके बीच में, तो ये तब हुआ था। ठीक है, तराइन के द्वितीय युद्ध में किसकी पराजय हुई? तो इस बार जो है मोहम्मद गोरी जो है जीत जाते हैं और चौहान जो है हार जाते हैं और चौहान को जो है मार दिया जाता है। ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर का युद्ध किसके बीच हुआ? ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर का युद्ध, चौरानवे में चंदावर का युद्ध मोहम्मद गोरी तथा राजा जयचंद्र के बीच हुआ। चंदावर, चंदा, चंदावर, जयचंद, ठीक है, चौरानवे, सभी चा चा से आ रहा है ना, चौरानवे चंदावर जयचंद, तो इस तरीके से याद कर लेंगे आप। मोहम्मद गोरी की मृत्यु कब हुई थी? तो बारह सौ छह में मोहम्मद गोरी की मृत्यु हो जाती है। इसके बाद में गुलाम वंश की जो है स्थापना, इसके बाद में जो है मोहम्मद कुतुबुद्दीन ऐबक कौन था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक जो था मोहम्मद गोरी का गुलाम था। यहीं से जो है गुलाम वंश की स्थापना हो जाती है, शुरू हो जाती है। बारह सौ छह में गुलाम वंश की स्थापना किसके है? कुतुबुद्दीन ऐबक, जो कि एक इलबरी, मतलब एक ये जो था एक दास हुआ करता था, इसे खरीद कर लाए थे कुतुबुद्दीन ऐबक को। ठीक है, और कुतुबुद्दीन ऐबक ने किसको खरीदा था? तो इल्तुतमिश को खरीदा था कुतुबुद्दीन ऐबक में। तो इन्हें क्या कहा जाता है ना, दासों का दास कुतुबुद्दीन ऐबक को। दिल्ली में स्थित कुतुब मीनार की नींव किसने रखी थी? तो कुतुब मीनार की जो नींव रखी थी वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने रखी थी। और इसको कुतुब मीनार का निर्माण कराने का पूरा पूरा किसने कराया था? तो कुतुब मीनार का निर्माण इल्तुतमिश ने करवाया था। कई सारे शासकों ने निर्माण इस तरीके करवाया कि ध्वस्त हो गई, उसके बाद में उसका रखरखाव करने के लिए संस्कृति को बचाए रखना सबसे ज़्यादा महत्व हुआ करता था। कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा निर्मित ढाई ढाई दिन का झोपड़ा, ढाई दिन का झोपड़ा किस शहर में? अजमेर में स्थित है। ये ढाई दिन का झोपड़ा ढाई दिन में सुना है, ढाई दिन में बना के तैयार हो गया था ये। दिल्ली के कुतुबुल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो दिल्ली में जो कुतुबुल इस्लाम मस्जिद है इसका निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। नालंदा विश्वविद्यालय नालंदा विश्वविद्यालय को ध्वस्त किसने किया था? तो बख्तियार खिलजी ने नालंदा विश्वविद्यालय को जो है ध्वस्त कर दिया था। सुना था कई साल, पता नहीं कितने साल, याद नहीं आ रहा मुझे, कई साल इसकी किताबें जली थी इसमें। लाख वक्ष यानी कि लाखों का दान करने वाला कुतुबुद्दीन ऐबक, किसको जानते हैं? कुतुबुद्दीन ऐबक। बख्तियार खिलजी कौन था? तो बख्तियार खिलजी था कुतुबुद्दीन ऐबक का सेनापति। कौन था? बख्तियार खिलजी कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक का सेनापति हुआ करता था बख्तियार खिलजी।
बारह सौ दस में चौगान खेलते समय घोड़े से गिरकर किसकी मृत्यु? तो कुतुबुद्दीन ऐबक की जो है चौगान खेलते हुए घोड़े से गिरकर, जिसको हम आज कहते हैं पोलो पोलो गेम होता है, उसको ही चौगान कहा जाता था उस वक्त, ठीक है। तो उससे गिर के, घोड़े से गिर के जो है उसकी किसकी, कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हो जाती है। कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद दिल्ली सल्तनत का शासक कौन बना? तो आराम शाह। सिर्फ आठ माह के लिए बने, क्योंकि ये जैसा नाम है इनका आराम शाह, ऐसे ही आराम आराम में ही रहते थे। बारह सौ ग्यारह में दिल्ली सल्तनत का शासन को, कौन बना, शासक कौन बना बारह सौ ग्यारह में? तो इल्तुतमिश बन जाता है, ठीक है। कौन बनता है? इल्तुतमिश। इल्तुतमिश कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम एवं दामाद दोनों ही, ठीक है। किस शासक ने अपनी राजधानी लाहौर से दिल्ली स्थानांतरित की थी? तो इल्तुतमिश ने जो है अपनी राजधानी लाहौर से दिल्ली स्थानांतरित कर ली थी, ठीक है। दिल्ली के पास शासक ने बगदाद के खलीफा से सुल्तान पद की उपाधि स्वीकृति प्राप्त की थी। तो इल्तुतमिश ने जो है ज्ञात रहे कि यह है, ज्ञात कह रहे कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने सुल्तान का पद धारण नहीं किया था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने सुल्तान का पद धारण नहीं किया था, क्यों? और इल्तुतमिश ने जो है सुल्तान का पद, प्रथम सुल्तान का पद जो है धारण किया था, इसीलिए इन्हें दिल्ली का प्रथम सुल्तान भी कहा जाता है। किसे? इल्तुतमिश को। दिल्ली का प्रथम महिला मुस्लिम शासक कौन थे? तो दिल्ली की प्रथम महिला मुस्लिम शासक रजिया सुल्तान। आपको पता होगा रजिया सुल्तान किसकी पुत्री थी? इल्तुतमिश की पुत्री थी। इल्तुतमिश की पुत्र की मृत्यु कब हुई थी? बारह सौ छत्तीस ईस्वी में इल्तुतमिश की मृत्यु हो गई थी। संतलत संतलत काल में दिल्ली के किस शासक ने पर्दा प्रथा को विरोध किया था? तो रजिया सुल्तान ने की जो है बिना पर्दे से आती थी, तो इसने जो विरोध किया था। रजिया सुल्तान का विवाह किसके साथ हुआ? अल्तुनिया के साथ में हो गया था, ठीक है। दिल्ली का कौन सा शासक टोपी सील कर अपना जीवन यापन, तो नसीरुद्दीन महमूद जो थे टोपी सील कर अपने जीवन यापन करते थे, इन्होंने कभी भी उसमें से कुछ नहीं लिया, ठीक है। बलबन कौन था? तो बलबन था इल्तुतमिश का गुलाम, ठीक है। और जो कुतुबुद्दीन ऐबक थे वो कौन थे? वो वो कुरान शरीफ के आयतें लिखकर जो है अपना गुजर बसर करते थे, ठीक है। बलबन की आलसी का नाम, बलबन का आल, असली नाम क्या था? तो बहाउद्दीन था, बहाउद्दीन, बहाउद्दीन नाम था बलबन का असली नाम। तुर्काने चहलगानी क्या था? तुर्काने चहलगानी था चालीस गुलामों सरदारों का गठ संगठन था ये, ठीक है। तुर्काने चहलगानी को समाप्त किया बलबन ने। तुर्काने चहलगानी किसने समाप्त कर दिया था? बलगम, बलबन ने, ठीक है। बलबन दिल्ली का शासक कब बना? तो बारह सौ छियासठ में बलबन जो है दिल्ली का शासक बनता है।
क्वेश्चन काफ़ी सारे हो गए तो पीडीएफ जो है हैंग करने लगी है। दिल्ली के किस शासक ने सिजदा ए पावोस प्रथा की शुरुआत की थी? तो बलबन ने की थी। दिल्ली के सजदा और पावोस, सजदा मतलब उसके सामने सर झुकाना, पावोस मतलब उसके अंगूठे चूमना, पावोस का मतलब होता है अंगूठे चूमना। दिल्ली के किस शासक ने अपने विरोधियों के प्रति लोहा और रक्त की प्रति अपनाई? बलबन ने। उन्होंने कहा किसी भी तरीके से, ठीक है, कोई भी मेरे, कोई भी मेरा विरोधी नहीं हो सकता, नहीं तो मैं रक्त रक्त बहा दूंगा, ठीक है, किसी को नहीं छोड़ूंगा। बलबन द्वारा शुरू किया गया नवरोज़ क्या था? नवरोज़ क्या था? बलबन के द्वारा जो शुरू किया था नवरोज़ वो क्या था? फारसी रीति रिवाज पर आधारित एक उत्सव था। फारसी रीति रिवाज पर जो है आधारित एक उत्साह था, उत्सव था, ठीक है। किसके, किसने बलबन को उलूग खां की उपाधि दी थी? उलूग खां, नसीरुद्दीन महमूद ने। कौन से कवि बलबन के बाद बहाउद्दीन खिलजी का दरबारी कवि हुआ? तो अमीर खुसरो। बलबन के बाद अलाउद्दीन खिलजी का दरबारी कवि रहा कौन? अमीर खुसरो। तोतिया हिंद भी कहा जाता है अमीर खुसरो को। किसने अमीर खुसरो को शायरी से संपन्न होकर उन्हें मुकु मुलुक मुलुक शुआरा राष्ट्र कवि घोषित किया? कैकुबाद, ठीक है, तो आप ये याद रखेंगे शब्द। गुलाम वंश का अंतिम शासक कौन था? गुलाम वंश का अंतिम शासक हुआ सैफुद्दीन कैमुर्स, शमशुद्दीन कैमुर्स। दिल्ली सल्तनत का दिल्ली सल्तनत का शासन गुलाम वंश, ठीक है, इतने से इतने तक आप याद रखेंगे इसको। खिलजी वंश, खिलजी वंश आ गया, और ये आ गया तुगलक वंश, ठीक है, सैयद वंश और लोधी वंश, तो आप इसको याद रखेंगे। देखिए अब हम शुरू करेंगे खिलजी वंश। देखिए खिलजी वंश का खिलजी वंश के स्थापना किसने की थी? तो जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी ने की थी। जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी ने। जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी ने किस शहर को अपना राजधानी बनाया था? अपनी राजधानी बनाया था तो किला खोरी, किलो खोरा, किलो खरी को। अगला क्वेश्चन, जलालुद्दीन खिलजी के मृत्यु के बाद खिलजी वंश दूसरा शासक कौन बना? तो अलाउद्दीन खिलजी बना। कौन बना? अलाउद्दीन खिलजी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अमीर खुसरो का असली नाम क्या था? मोहम्मद हसन। अमीर खुसरो का असली नाम मोहम्मद हसन। अमीर खुसरो जो कवि हैं उनका नाम क्या था? मोहम्मद हसन। अलाउद्दीन खिलजी का बचपन का नाम क्या था? अली गुरशाप, ठीक है, अली गुरशप।
बचपन का नाम। घोड़ा दागने एवं सैनिकों के लिए यूनिफॉर्म की प्रथा की शुरुआत किसने की थी? तो घोड़ा दागना यूनि और सैनिकों की यूनिफॉर्म की शुरुआत जो की थी वो अलाउद्दीन खिलजी ने की थी। घोड़ा दागने का मतलब एक मोहर हुआ करती थी, वो दाग दिया करती थी, उससे पहचान लिया करती थी कि हमारा सैनिक कौन सा है या कौन सा सैनिक जो है अपने घर से इन्होंने ये भी ये भी रूल निकाला था कि जो भी अपने घोड़े ला सकता अपने उसमें, ठीक है, तो उसको जो है उसका वो मिलेगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, दिल्ली के किस शासक शासक ने मूल्य नियंत्रण प्रणाली को अपनाया? तो अलाउद्दीन खिलजी ने मूल्य नियंत्रण नियंत्रण प्रणाली को अपनाया था। अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति कौन था? मलिक कफूर था, मलिक कफूर, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा खिल अलाउद्दीन खिलजी द्वारा निर्मित किस नमूने को इस्लामी वास्तुकला का रत्न कहा जाता? तो अलाई दरवाज़ा को, अलाई दरवाज़ा। श्री का किला तथा हज, हजार खम्बा महल का निर्माण किसने करवाया था? तो ये अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। श्री का महल और हजार खम्बा महल किसने कराया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। अलाउद्दीन खिलजी ने दीवान रियासत नियुक्त किया था मलिक याकूब को। किसको? मलिक याकूब को। तरीके फिरोज शाही की रचना किसने की थी? जियाउद्दीन बरनी ने। तरीके फिरोज शाही की रचना किसने की थी? जियाउद्दीन बरनी ने। खजाइनुल फतूह की रचना किसने की? खजाइनुल फतूह की रचना अमीर खुसरो ने की थी। फतुस फतुस लातीन की रचना जो है इसामी ने की थी। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा दुधारू पशुओं पर लगाया जाने वाला कर क्या कहलाता था? चराई कर। दुधारू मतलब दूध देने वाले पशुओं। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा घरों तथा झोपड़ियों पर लगाया जाने वाला कर क्या कहलाया? गड़ी कर कहा गया। क्या कहा गया था उसे? गड़ी कर। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में बारह सौ सत्तानवे में किस मंगोल शासक ने आक्रमण किया? काद, कादर खान ने। अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु कब हुई? तो पाँच जनवरी उन्नीस सौ सॉरी पाँच जनवरी तेरह सौ सोलह में हुई थी। तुगलक वंश की स्थापना किसने की थी? गाजी गयासुद्दीन तुगलक ने की थी।
संभवतः नहरों का निर्माण कराने वाला प्रथम शासक कौन था? गयासुद्दीन तुगलक था, ठीक है। गाजी की उपाधि थी इनकी, गाजी की उपाधि गयासुद्दीन तुगलक, इन्होंने गाजी की उपाधि धारण की थी। दिल्ली के समीप तुगलकाबाद नामक एक नया नगर किसने बसाया था? तो किसने? गयासुद्दीन तुगलक ने ही बसाया था। गयासुद्दीन तुगलक के बाद कौन सा मोहम्मद बिन तुगलक के नाम से दिल्ली के सिंहासन पर बैठा? जूना खां। कौन बैठा? जूना खां। मध्यकालीन सभी सुल्तानों में सर्वाधिक शिक्षित विद्वान और योग्य व्यक्ति कौन था? तो मोहम्मद बिन तुगलक था। कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक, सर्वाधिक शिक्षित विद्वान और योग्य व्यक्ति जो था। अगला क्वेश्चन, किस शासक को स्वर्णशील तथा रक्त प्यासु के नाम से जाना जाता? मोहम्मद बिन तुगलक को। मोहम्मद बिन तुगलक ने कृषि के विकास के लिए किस नाम से एक नई विभाग की स्थापना की? अमीर कोही, कृषि के विकास के लिए, ठीक है। मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से कहाँ स्थानांतरित की? तो दिल्ली से जो है कहाँ को ले गए? दौलताबाद। किसने मोहम्मद बिन तुगलक को प्रिंस ऑफ मनियर्स की संज्ञा दी थी? तो एडवर्ड थॉमस ने दी थी। दिल्ली के किस शासक, दिल्ली के शासक के काल में दक्षिण में हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाइयों ने तेरह सौ छत्तीस में विजयनगर की स्थापना की थी? मोहम्मद बिन तुगलक। इसके काल में जो है हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने विजयनगर की स्थापना की थी। कब की थी? तेरह सौ छत्तीस में। अलाउद्दीन बहमन शाह ने तेरह सौ सैंतालीस में किस, किस राज्य के क्षेत्र में बहमनी राज्य की स्थापना की थी? महाराष्ट्र में बहमनी राज्य की स्थापना की थी। निज़ामुद्दीन औलिया तथा मुल्तान के शेख रुकनुद्दीन के कब्र को मकबरे का निर्माण करा किसने करवाया था? मोहम्मद बिन तुगलक ने करवाया था। निज़ामुद्दीन औलिया और मुल्तान के शेख रुकनुद्दीन के कब्र को जो है मकबरे में जो है कन्वर्ट मतलब मकबरे में बन मकबरा बनवाया था इनका। मोहम्मद बिन तुगलक के बाद दिल्ली सल्तनत का शासक कौन बना? तो फिरोज शाह तुगलक बना, ठीक है। खलीफा ने किस शासक को कासिम का, कासिम अमीर उल मोमिनीन की उपाधि दी थी? तो फिरोज शाह तुगलक को दी थी। कौन सी? कासिम उल मोमिनीन, कासिम अमीर उल मोमिनीन की उपाधि दी थी किसको? फिरोज शाह तुगलक को खलीफा ने। ब्राह्मणों पर जजिया, ब्राह्मणों, ठीक है, ब्राह्मण, ब्राह्मणों पर जजिया लगाने वाला प्रथम मुस्लिम शासक कौन था? फिरोज शाह तुगलक था। इन्होंने ब्राह्मणों पर जो है, हिंदू ब्राह्मणों पर जो है क्या लगाया था?
कर लगा दिया था। क्यों इसको जजिया कहा गया? क्यों? क्योंकि ये कहते थे कि मुसलमान ज़कात देते हैं तो तुम भी कुछ दो। फिरोज शाह तुगलक द्वारा लगाए गए सिंचाई कर के तहत उपज का कितना भाग देना पड़ता था? तो एक बटा दस भाग देना पड़ता था, उपज का एक बटा दस। ठीक है, मान के चलिए सौ आपकी फसल हुई तो आपको जो है दस किलो देना पड़ेगा। सौ किलो अगर फसल हुई तो दस किलो आपको देना पड़ेगा। ठीक है, फिरोज शाह तुगलक ने कितने नए नए नगरों की स्थापना की थी? तो तीन सौ नगरों की नए नगरों की स्थापना की थी। किसने? फिरोज शाह तुगलक ने। अगला क्वेश्चन देखिएगा, फिरोज शाह फिरोजाबाद, फतेहाबाद, जौनपुर, फिरोजपुर, हिसार नामक नगर की स्थापना की थी। तो फिरोज जिसमें, ठीक है, तो ये भी किसने की थी? फिरोज शाह तुगलक ने की थी। फिरोज शाह तुगलक ने। फिरोज शाह तुगलक ने किसके लिए दीवाने खैरात नामक नए विभाग की स्थापना की थी? तो अनाथ मुस्लिम विधवाओं, अनाथ मुस्लिम विधवाओं की सहायता के लिए। ठीक है, बहुत अच्छा कार्य किया था ये तो इन्होंने, अगर देखा जाए तो। किसके शासनकाल में दासों की संख्या लगभग एक लाख अस्सी हजार सर्वाधिक थी? तो फिरोज शाह तुगलक के समय दासों की संख्या भी बहुत ज़्यादा हुआ करती थी। कितनी? एक लाख अस्सी हजार सर्वाधिक। अगला क्वेश्चन, दासों की देख रेख के लिए फिरोज शाह तुगलक ने किस विभाग की स्थापना की थी? दीवाने बदगान। दीवाने बदगान। दासों की देख रेख के लिए एक विभाग बनाया था, दीवाने बदगान। फतुहात ए फिरोज शाही की रचना किसने की थी? फिरोज शाह तुगलक ने ही की थी फतुहात ए फिरोज शाही की रचना। फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में निर्मित चांदी एवं तांबे के मिश्रण मिश्रण के सिक्के को क्या कहा जाता था? अद्धा और बिख कहा जाता था। अद्धा और बिख, अद्धा और बिख। फिरोज शाह तुगलक की मृत्यु कब हुई थी? तो तेरह सौ अठासी ईस्वी में हुई थी फिरोज शाह तुगलक की मृत्यु। तुगलक वंश का अंतिम शासक कौन था? तो तुगलक वंश का अंतिम शासक हुआ रुकनुद्दीन महमूद तुगलक। तैमूर लंग तेरह सौ अट्ठानवे में किसके शासनकाल में दिल्ली पर आक्रमण किया था? नसीरुद्दीन महमूद। किसके शासनकाल में? नसीरुद्दीन महमूद के शासनकाल में। किसके शासनकाल में किया था? मैं नसीरुद्दीन महमूद के शासनकाल में। सैयद वंश का संस्थापक कौन था? तो सैयद वंश का संस्थापक था खिज्र खां। सैयद वंश का संस्थापक कौन था? खिज्र खां। सैयद वंश का संस्थापक कौन था? खिज्र खां।
चलिए क्वेश्चन देखिएगा, दिल्ली के किस शासक ने मुल्तान की उपाधि, सॉरी सुल्तान की उपाधि न धारण करने की, न धारण करने, धारण कर रैयत आला की उपाधि धारण की थी? दिल्ली के किस सुल्तान की उपाधि, सुल्तान की उपाधि धारण न करने करके रैयत आला की उपाधि धारण की थी? वो कहते हैं खिज्र खां। ठीक है, इन्होंने सुल्तान की उपाधि ना धारण की थी, इन्होंने सुल्तान की उपाधि धारण नहीं की थी इन्होंने, इन्होंने की थी रैयत आला की उपाधि धारण। ठीक है, कौन सी? रैयत आला। अगला क्वेश्चन देखिएगा, खिज्र खां कौन था? तो, तो खिज्र खां जो थे वो कौन थे? वो तैमूर लंग के सेनापति थे। कौन थे? तैमूर लंग के सेनापति थे, तैमूर लंग के सेनापति। खिज्र खां के किस पुत्र ने शाह की उपाधि धारण की थी? तो खिज्र खां के किस पुत्र ने शाह, शाह की उपाधि धारण की? मुबारक खां ने। किसने की थी? मुबारक खां ने की थी।
तारीख मुबारक शाही, कौन सी? तारीख मुबारक शाही किस वंश के बारे में जानकारी मिलती है? सैयद वंश के बारे में जानकारी मिलती है तारीख मुबारक शाही में। तारीख मुबारक शाही पुस्तक की रचना किसने की? यही यहिया बिन अहमद सरहिंदी, यहिया बिन अहमद सरहिंदी ने जो है इसकी रचना की तारीख मुबारक शाही की। सैयद वंश का अंतिम शासक कौन था? अलाउद्दीन आलम शाह, आलम शाह, ठीक है, अलाउद्दीन आलम शाह। मुबारक शाह ने किस नदी के किनारे मुबारक, मुबारकबाद शहर की स्थापना की थी? यमुना नदी के किनारे। किसके? यमुना नदी के किनारे। लोधी वंश का संस्थापक कौन था? तो बहलोल लोधी था। लोधी वंश का संस्थापक कौन था? बहलोल लोधी। दिल्ली पर प्रथम अफगान राज्य की स्थापना का श्रेय किसे जाता है? तो बहलोल लोधी को जाता है। दिल्ली पर प्रथम अफगान राज्य, राज्य, राज्य की स्थापना का श्रेय, अफगान राज्य की स्थापना का श्रेय किसे जाता है? बहलोल लोधी को जाता है। बहलोल लोधी अपने सरदारों को किस नाम से पुकारता था? मकसद ए आली। किस नाम से? मकसद ए आली। सुल्तान सिकंदर शाह की उपाधि किसने धारण की थी? बहलोल लोधी का पुत्र निजाम खान ने। अगला क्वेश्चन देखिएगा, 1504 में आगरा की स्थापना किसने की थी? तो 1504 में आगरा की स्थापना सिकंदर लोधी ने की थी। किसने की थी? सिकंदर लोधी ने की थी। कब? 1504 में आगरा शहर की स्थापना। ठीक है, आगरा शहर को किसने बसाया था? सिकंदर लोधी ने। गुलरुखी शीर्ष से फारसी कविताएं लिखने वाला सुल्तान कौन था? तो गुलरुखी शीर्षक से जो फारसी कविताएं लिखता था सिकंदर लोधी लिखा करता था। अगला क्वेश्चन देखिएगा, किस शासक ने मुसलमान स्त्रियों को पीरों तथा संतों के मजार पर जाने पर प्रतिबंध लगा दिया था? सिकंदर लोधी ने लगा दिया था। ठीक है, लोधी वंश का अंतिम शासक कौन हुआ? इब्राहिम लोधी। इब्राहिम लोधी किसका पुत्र था? सिकंदर लोधी का। इब्राहिम लोधी किसका पुत्र था? सिकंदर लोधी का। 1526 में पानीपत का प्रथम युद्ध किसके बीच हुआ? तो पानीपत का प्रथम युद्ध तो हुआ 1526 में इब्राहिम लोधी और बाबर के बीच हुआ। किसके बीच में? इब्राहिम लोधी और बाबर का युद्ध के बीच युद्ध। ठीक है, बाबर को भारत पर आक्रमण करने का न्योता किसने दिया था? तो बाबर को जो भारत पर आक्रमण करने का न्योता दिया, दिया था दौलत खान लोधी ने तथा आलम खान ने दिया था कि आप जो है आओ और यहाँ पर जो है आक्रमण करो।
सल्तनत काल के, सल्तनत काल में केंद्रीय प्रशासन का मुखिया क्या कहलाता था? सुल्तान कहलाता था। किस वंश के शासनकाल में अमीरों का महत्व, अमीरों का महत्व चरम महोत्सव पर था? चरम महोत्सव पर था, लोधी वंश का था। अगला क्वेश्चन, शासन का सल्तनत काल में मंत्री परिषदों को क्या कहा जाता था? मजलिस खलवत, मजलिस ए खलवत कहा जाता था। मजलिस खलवत की बैठक कहाँ होती थी और उसे क्या कहा जाता था? मजलिस खास कहा जाता था। जो मजलिस खलवत की बैठक हुआ करती थी वो क्या कहलाती थी? मजलिस खास। और मजलिस खलवत किसे कहते थे? मंत्री परिषद को कहा जाता था। सल्तनत काल में वजीर क्या होता था? राजस्व विभाग का प्रमुख हुआ करता था वजीर। सल्तनत काल में प्रांतों एवं अन्य विभाग से प्राप्त आय और व्यय का लेखा जोखा क्या कहलाता था? मुशरिफ, मुशरिफ ए मुमालिक, मुशरिफ ए मुमालिक कहा जाता था। मुशरिफ ए मुमालिक। प्रांत एवं अन्य विभाग, प्रांतों और अन्य विभाग के आय और व्यय, आय और व्यय का लेखा जोखा, ठीक है, आय और व्यय का लेखा जोखा। सॉरी, देखिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, सल्तनत काल में कोषाध्यक्ष को क्या कहा जाता था? सल्तनत काल में कोषाध्यक्ष को खजीन कहा जाता था, खजीन। सल्तनत काल में सैन्य विभाग का प्रमुख क्या कहलाता था? खारिज मुमल्लिक, खारिज मुमालिक। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सल्तनत कालीन शासन व्यवस्था में पेंशन विभाग को क्या कहा जाता था? सल्तनत कालीन व्यवस्था में पेंशन जो विभाग हुआ करता था उसे दीवान इतिहास इस्तिहाक कहा जाता था। अगला क्वेश्चन, सल्तनत कालीन व्यवस्था शासन व्यवस्था में गुप्तचर विभाग, गुप्तचर विभाग के प्रमुख अधिकारी को क्या कहा जाता था? वरीद मुमालिक।
अगला क्वेश्चन, सल्तनतकालीन व्यवस्था, सल्तनतकालीन व्यवस्था, हाँ, सल्तनतकालीन व्यवस्था में जो सुल्तान के बाद न्याय सर्वोच्च अधिकारी कहलाता था, सुल्तान के बाद जो न्याय का सर्व का सर्वोच्च अधिकारी कहलाता था काजी उल कजात कहा जाता था, कजात, काजी उल कजात। सल्तनत काल में धर्म विभाग, दान विभाग प्रमुख को क्या कहा जाता था? सुदूर उल सुदूर, सदर उल उस, सदर उस सुदूर। सल्तनत कालीन की व्यवस्था मुसलमानों से लिया जाने वाला भूमि कर क्या लगाया जाता था? उश्र कहलाया जाता था, ठीक है, उश्र। सल्तनतकालीन शासन व्यवस्था में गैर मुसलमानों से लिए जाने वाला भूमि कर क्या कहलाता था? खराज। सल्तनतकालीन शासन व्यवस्था में शहर या सौ गांवों के शासन की देखरेख करने वाला अधिकारी, सौ गांव एक शहर को देखा अमीर सदा। सल्तनत काल के सुल्तान की स्थायी सेना को क्या नाम दिया गया था? खास खेल। सल्तनत काल में दस अश्वरो अश्वारोही किसके बराबर होते थे? दस अश्वारोही किसके बराबर होते? एक सरखेल के बराबर। दस सर एक खेल किसके दर किसके बराबर होते? एक सिपा सिपा सालार। सल्तनत काल में दस सिपा सालार किसके बराबर होते? एक अमीर के बराबर हुआ करते थे, ठीक है, ये आप ध्यान से ध्यान में रखेंगे। सल्तनत काल में दस अमीर किसके बराबर होते? एक मलिक के बराबर होते थे। सल्तनत काल में दस मलिक किसके बराबर होते थे? एक खान के बराबर होते थे, ठीक है। इक्ता प्रणाली अपनाने वाला दिल्ली का प्रथम शासक कौन था? तो इल्तुतमिश था। इक्ता प्रणाली अपनाई थी इनने। इक्ता प्रणाली होती है जमीन को देना, ठीक है, जिसे हम कहते हैं आज के टाइम में क्या कहते हैं, पट्टा, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी के समय इक्ता प्रथा को समाप्त कर दिया गया था, ये ध्यान रखेंगे आप। अलाउद्दीन खिलजी के समय इक्ता प्रथा को समाप्त कर दिया था। इक्ता प्रणाली द्वारा किस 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 किसने शुरुआत की? फिरोज शाह तुगलक ने शुरुआत की थी इक्ता प्रणाली। सल्तनत काल में अच्छी नस्ल के घोड़े कहाँ से मंगवाए जाते थे? तुर्की तुर्की, अरब तथा रूस से मंगाए जाते थे। तुर्की, अरब तथा रूस से मंगाए जाते थे अच्छे किस्म के घोड़े।
संतलत काल में पूर्ण रूप से केंद्र के नियंत्रण में रहने वाली भूमि को क्या कहलाते थे? खालसा भूमि कहलाती थी। केंद्र के पास जो होती थी, पूर्ण रूप से केंद्र के नियंत्रण में जो रहने वाली भूमि होती थी उसे क्या कहते थे? खालसा भूमि कहते थे। संतलत काल में कौन सा अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह बहुत प्रसिद्ध था? देवल का। देवल <coughs> देवल जो था वो सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध था। संगम राजवंश की स्थापना किसने की थी? हरिहर और बुक्का ने की थी संगम राजवंश की स्थापना। तो आप याद रखेंगे संगम राजवंश की स्थापना किसी हरिहर और बुक्का ने। विजयनगर साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? हम्पी थी। विजयनगर साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? हम्पी थी। इटली का यात्री निकोलो कांटी विजयनगर की यात्रा पर किसके शासनकाल में आया था? देवराय प्रथम के शासनकाल में आया था। कौन आया था? ये जो है निकोलो कांटी। संगम वंश का सबसे प्रतापी राजा कौन था? देवराय द्वितीय था। संगम वंश का सबसे प्रतापी राजा मतलब सबसे एक अच्छा राजा, मतलब खतरनाक राजा कह सकते हैं, या प्रतापी मतलब जिसका प्रता, जिसका सबसे ज्यादा प्रभाव रहा हो। फारसी राजदूत अब्दुल रज्जाक किसके शासनकाल में विजयनगर आया था? देवराय द्वितीय के समय विजयनगर आया था। विजयनगर साम्राज्य पर तुलुव वंश की स्थापना किसने की थी? विजयनगर साम्राज्य पर तुलुव वंश की स्थापना किसने? वीर नरसिंह ने। तुलुव वंश का सबसे महान शासक कौन था? कृष्णदेव राय था। किस किस मुगल शासक ने अपनी आत्मकथा में कृष्णदेव राय को भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक बताया? बाबर ने, बाबरनामा में। <coughs> बाबरनामा में, ठीक है। तेलु तुलुब में अमुक्ता अमुक्त माल्याद की रचना किसने की थी? ठीक है, ये एक तेलुगु भाषा का जो है रचना है, कृष्णदेव राय ने की थी, ठीक है। संस्कृत में जम्बाती कल्याणम की रचना किसने की थी? देवराय, कृष्णदेव राय ने की थी। किसने? कृष्णदेव राय ने की थी। पांडुरंग महा महामत्यायन की रचना किसने की थी? तेला तेनाली राम की रामकृष्ण ने की थी, ठीक है। हजारा तथा विट्ठल स्वामी मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? कृष्णदेव राय ने करवाया था। किसका? हजारा और विट्ठल विट्ठल स्वामी मंदिर का। नागलपुर नामक नगर को किसने बसाया था? तो कृष्णदेव राय ने बसाया था। तुलुव वंश का अंतिम शासक कौन था? सदाशिव था। अरवाडू अरावीडु वंश की स्थापना किसने की? तिरुमल ने की थी। अरावीडु अरावीडु वंश का अंतिम शासक कौन था? रंग थर्ड था। अरावीडु वंश। 1515 में पुर्तगाली यात्री डोमिंग पायास किसके शासनकाल में विजयनगर आया था? तो कृष्णदेव राय के साथ के शासनकाल में जो है 1515 1516 में पुर्तगाली यात्री बार बोसा किसके शासनकाल में विजयनगर आया था? कृष्णदेव राय के समय आया था ये भी। 1535 में पुर्तगाली यात्री न्यू न्यूनिज किसके शासनकाल में विजयनगर आया था? अच्युत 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 राय के समय आया था। <clears throat> विजयनगर साम्राज्य का आय का सबसे बड़ा स्रोत क्या था? लगान था।
विजयनगर साम्राज्य के गांवों में विशेष सेवाओं के बदले दी जाने वाली लगान मुक्ति भूमि की भूधारण पद्धति क्या कहलाती थी? उबली कहलाती थी। विजयनगर साम्राज्य में युद्ध के शौर्य का प्रदर्शन करने वाले मृत लोगों के परिवार को दी गई भूमि क्या कहलाती थी? रक्त कोड़ कोड़ कोड़गे, जो कि युद्ध में मर जाते थे, उनके जो है परिवार को दी जाती थी भूमि, उसे कहते थे रक्त कोड़ के कोड़गे। विजयनगर का सैन्य विभाग क्या कहलाता था? कदाचार कहलाता था, कदाचार। विजयनगर के सैन्य विभाग का उच्च अधिकारी क्या कहलाता था? दंडनायक या सेनापति। विजयनगर साम्राज्य में उत्तर भारत से दक्षिण भारत में आकर बसे लोगों को क्या कहा जाता था? बड़वा। <clears throat> विजयनगर में मनुष्यों के क्रय विक्रय को क्या कहा जाता था? बेसबंग। विजयनगर में मंदिरों में रहने वाले स्त्रियों को क्या कहा जाता था? देवदासी कहा जाता था। विजयनगर साम्राज्य की मुद्रा का नाम क्या था? पगोड़ा। बहमनी साम्राज्य की मुद्रा का नाम क्या था? हूड़। तेरह सौ सैतालीस में बहमनी राज्य की स्थापना किसने की थी? हसन गंगू ने की थी। वे अलाउद्दीन हसन बहमन शाह के नाम से भी सिंहासन पर बैठा। हसन गंगू किस ने किस शहर को अपना राजधानी बनाया? गुलबर्गा को अपनी राजधानी बनाया किसने? हसन गंगू ने। मोहम्मद शाह प्रथम ने का प्रथम मोहम्मद शाह प्रथम, मोहम्मद शाह प्रथम किसका पुत्र था? तो अलाउद्दीन हसन बहमन शाह का था। भीमा नदी के तट पर फिरोजा, फिरोजाबाद की स्थापना किसने की थी? तो भीमा नदी के तट पर जो है फिरोजाबाद की स्थापना की थी ताज उद्दीन फिरोज शाह ने। फिरोज, ठीक है। बहमनी वंश का अंतिम शासक कौन था? कलीमुल्लाह। दाऊद प्रथम का शम, शमशुद्दीन मोहम्मद तृतीय किस वंश के शासक थे? बहमनी वंश के थे। तेरह सौ उनतालीस, तेरह सौ चालीस में कश्मीर में प्रथम मुस्लिम वंश की स्थापना किसने की? शामिर ने की थी। कश्मीर का प्रथम मुस्लिम शासक कौन था? शमशुद्दीन शामिर जो है कश्मीर का प्रथम मुस्लिम शासक था। धार्मिक सहिष्णुता के कारण किसे कश्मीर का अकबर कहा जाता था? जैनुल आबेदीन को कश्मीर का अकबर कहा जाता था। महाभारत तथा राज, महाभारत तथा राजतरंगिणी का फारसी में अनुवाद किसने करवाया था? जैनुल आबिदीन ने करवाया था। क्या? महाभारत और राजतरंगिणी का फारसी में अनुवाद कराया था जैनुल आबिदीन ने। तेरह सौ चौंसठ में पांडुआ में अदीना मस्जिद का निर्माण किसने कराया? सुल्तान सिकंदर शाह ने कराया था अदीना मस्जिद का निर्माण। बाबर के आक्रमण के समय बंगाल का शासक कौन था? नुसरत नुसरत शाह था।
बंगाल के गौड़ में बड़ा सोना का निर्माण किसने करवाया था? बड़ा सोना का निर्माण किसने कराया था? नुसरत शाह ने करवाया था। मालवा के मांडू के किले का निर्माण किसने करवाया था? होशंग, हुशंग शाह ने करवाया था। हुशंग शाह ने करवाया था मांडवा के किले का निर्माण। मालवा के मांडू के किले का निर्माण जो किसने कराया था? ठीक है, चौदह सौ पाँच में मालवा का शासक बनते ही अल्प खां ने किसकी उपाधि धारण की थी? हुशंग शाह की। रूपमती का महल का निर्माण किसने करवाया था? तो सुल्तान नसीरुद्दीन शाह ने करवाया था रूपमती के महल का निर्माण। मालवा के मांडू में जहाज महल का निर्माण किसने कराया था? गयासुद्दीन खिलजी ने करवाया था। चौदह सौ अड़तालीस में चित्तौड़ में विजय स्तंभ की स्थापना किसने करवाई थी? विजय स्तंभ की स्थापना चौदह सौ चार में चित्तौड़ में, ये भी याद रखेंगे, तो राणा कुंभा ने कराई थी। नर्मदा तेरह सौ बयासी में नर्मदा तथा ताप्ती नदियों के बीच खान देश की स्थापना किसने कराई थी? मलिक अहमद राजा राजा फारूकी ने। बाबर के पिता का नाम क्या था? शेख उमर शेख मिर्जा। बाबर के पिता का नाम क्या था? उमर शेख मिर्जा नाम था। बाबर ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया? पांच बार आक्रमण किया था भारत ने, वही बाबर ने। 1519 में बाबर ने प्रथम आक्रमण किसके विद्रोह किया था? यूसुफ जाई जाति के। किस मुगल शासक ने युद्ध में पहली बार तोप खाने का प्रयोग किया था? बाबर ने पानीपत के प्रथम युद्ध में किया था। मुगलों का शासनकाल ये रहा। बाबर का शासनकाल ये है 1526 से 1530, हुमायूं का 1530 से 1526, छप्पन सॉरी। अपवाद जो है रहा <clears throat> 1540 1545 तक शेरशाह सूरी शासक शासक रहा, जो मुगल वंश से नहीं था। बीच में जो है शेरशाह सूरी ने शासन किया था, ठीक है, जो कि अकबर का जो शासनकाल रहा 1556 से 1605 तक रहा। जहांगीर का जो शासनकाल रहा 1605 से 1627 और शाहजहां का 1627 से सोलह सौ सत्तावन, औरंगजेब का सोलह सौ अट्ठावन से 1707 तक जो है शासन रहा। ये आप शासनकाल जो है याद रखेंगे, इससे क्वेश्चन जो है हमेशा बनता है। 1527 में खानवा का युद्ध किसके बीच लड़ा गया? तो बाबर और राणा सांगा के बीच लड़ा गया 1527 में। कौन सा युद्ध? खानवा का युद्ध। तो आप ये ये तीन चीज़ें जो जो मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ ये आपको याद रखना, ठीक है, इनके बीच लड़ा गया।
बाबर और मेदिनी राय के बीच चंदेरी का युद्ध हुआ। बाबर और मेदिनी राय के बीच हुआ था चंदेरी का युद्ध। वो कब हुआ था? 1528 में हुआ था। पंद्रह में घाघरा का युद्ध हुआ। किसके बीच हुआ घाघरा का युद्ध? तो ये बाबर और अफगानों के बीच हुआ था घाघरा का युद्ध। किस मुगल शासक को उसकी उदारता के लिए कलंदर की उपाधि दी गई? बाबर को जो है उसकी उदारता के कारण कलंदर की उपाधि दी गई थी। किस युद्ध के बाद बाबर ने काजी की उपाधि धारण की थी? गाजी की। तो गाजी की उपाधि जो खानवा के युद्ध के बाद जो है गाजी की उपाधि धारण की कर ली थी। 1530 ईस्वी में बाबर की मृत्यु कहाँ हुई थी? आगरा में हुई थी। बाबर का मकबरा कहाँ पर है? काबुल में है। अगर पता किया जाए कि बाबर का मकबरा कहाँ पर है तो काबुल में है, ठीक है। बाबर की आत्मकथा बाबरनामा का अनुवाद फारसी में किस किसने किया था? तो अब्दुल रहीम खान खाना ने किया था। चार बाग बनाने की परंपरा शुरुआत कहाँ हुई थी? अकबर के समय हुई थी चार बाग। चार बाग का मतलब होता है चारों तरफ पानी की नहरें, ठीक है, चार बाग कहलाती थी वो। मु मुबाइयान पद पद्य शैली का जनक कौन था? बाबर था। बाबर के बाद मुगल साम्राज्य की गद्दी पर कौन बैठा? बाबर का पुत्र जो था वो हुमायूं बैठा गद्दी पर। हुमायूं का पूरा नाम था नसीरुद्दीन हुमायूं। कामरान, अस्करी तथा हिंदाल किसके पुत्र थे? बाबर के पुत्र थे ये। दीन पनाह नामक नए नगर की स्थापना किसने की थी? हुमायूं ने की थी। दीन पनाह नामक नए नगर की स्थापना किसने की थी? हुमायूं ने की थी। पंद्रह सौ चौदह, पंद्रह सौ चालीस में चौसा का युद्ध लड़ा गया। किसके बीच? शेर खां और हुमायूं के बीच लड़ा गया था, ठीक है। किस युद्ध में विजयी होने के बाद शेर खां ने शेर शेर शाह की उपाधि ग्रहण की थी? चौसा के युद्ध के बाद। कौन से युद्ध के बाद? चौसा के युद्ध के बाद में शेर खां ने शेर खां ने शेर शाह की उपाधि पदवी जो धारण कर ली थी। बिलग्राम युद्ध को और किस नाम से जाना जाता? कन्नौज के युद्ध के नाम से जाना जाता। बिलग्राम को युद्ध को जो है कन्नौज के नाम से भी जाना जाता है। 1540 में कन्नौज का युद्ध किसके बीच लड़ा गया? शेरशाह सूरी तथा हुमायूं। हुमायूं पराजित हुआ, शेरशाह सूरी जो जीते, इसलिए बीच में जो है इनका शासनकाल रहा था शेरशाह सूरी का, ठीक है। कौन सा मुगल शासक, और ये बाद में हुमायूं बाद में आते हैं, फिर इनसे जो है वो होता है, फिर ये जीत जाते हैं, ठीक है। फिर ये लाइब्रेरी की सीढ़ियों से गिर के इनकी मृत्यु हो जाती है। कौन सा मुगल शासक पंद्रह वर्षों तक घुमक्कड़ों जैसा निर्वस्त जीवन व्यतीत करता रहा? हुमायूं। मैंने कहा था आपको जो पंद्रह साल जो है इन्होंने बीच में जो है ये हार गए थे, इन्हें, इन्हें भागना पड़ गया था, तो ये ऐसे ही घूमते रहिए। शेरशाह सूरी हुमायूं के बीच देवरा का युद्ध हुआ। कब लड़ा गया? पंद्रह सौ इकतीस में लड़ा गया था शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच में देवरा का युद्ध। हुमायूं का विवाद किसके साथ हुआ था? हामिदा बेगम, हामिदा बानो बेगम के साथ में हुआ था। हुमायूं की रचना किसने की थी? गुलबदन बेगम ने की थी, ठीक है, इनकी बहन थी ये।
शेरशाह सूरी का बचपन का नाम क्या था? फरीद खां। शेरशाह सूरी के बचपन का नाम था फरीद खां। तो आप याद रखेंगे शेरशाह सूरी का जो मकबरा है वो कहाँ पे मिलेगा आपको? बिहार के सासाराम में। किस घटना से प्रभावित होकर मोहम्मद बहार शाह बहार खां लोहानी ने शेरशाह सूरी को शेर की खां की उपाधि धारण की थी? क्योंकि इनने एक शेर को तलवार के एक ही वार में मार दिया था, तो इसलिए इनको जो है उपाधि दे दी गई थी शेर शाह सूरी, शेर खां की। शेर शाह सूरी का मकबरा कहाँ पर है? सासाराम बिहार में, ठीक है, सासाराम बिहार में है शेर शाह सूरी का मकबरा। रोहतासगढ़ का किला निर्माण किसने करवाया था? शेरशाह सूरी ने कराया था रोहतासगढ़ का किले का निर्माण। दिल्ली में किला कुन्हा नामक मस्जिद का निर्माण किसने? शेरशाह सूरी ने करवाया था। दिल्ली में भी निर्माण कराया था इन्होंने। किस शासक ने भूमि की माप के लिए बत्तीस अंक वाला सिकंदरी गज सन की डंडी का प्रयोग किया गया था? शेरशाह सूरी ने कराया था। रुपए की शुरुआत किस शासक किस शासक ने की थी? शेरशाह सूरी ने रुपए की शुरुआत की थी। पट्टा प्रथा की शुरुआत किसने की थी? शेरशाह सूरी ने की थी। शेरशाह सूरी के शासनकाल में फसल में फसल के पैदावार का कितना भाग लगान के रूप में लिया जाता है? एक बटा तीन लिया जाने लगा था, पहले एक बटा दस लिया जाता था। डाक प्रथा का प्रचलन किसने शुरू किया था? शेरशाह सूरी ने शुरू किया था। शेरशाह सूरी ने रोड का निर्माण कराया था जिसको ग्रैंड ट्रंक रोड कहा जाता है, जिसे जीटी रोड कहा जाता है, ठीक है। किस शासक ने पाटलिपुत्र का नाम बदलकर शेरशाह सूरी कर दिया था? शेरशाह सूरी ने जो है पाटलिपुत्र का नाम बदलकर पटना कर दिया था, पटना, ठीक है, पाटलिपुत्र का नाम बदलकर पटना। हुमायूं के बाद मुगल साम्राज्य का शासक कौन कौन बना? तो हुमायूं के बाद में अकबर बना। चौदह पंद्रह सौ बयालीस में अकबर का जन्म कहाँ हुआ था? अमरकोट में हुआ था। अकबर के बचपन का नाम क्या था? जलाल। अकबर का पूरा नाम क्या था? जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर। अकबर का जन्म किस के महल में हुआ था? राणा वीर साल के महल में हुआ था। अकबर का संरक्षण कौन था? बैरम खां। बैरम खां नहीं नहीं, संरक्षण का मतलब होता है इन्होंने इन्हें ज्ञान दिया, इन्होंने ही इसको सिखाया, युद्ध की नीति सिखाई, युद्ध तल घुड़सवारी वगैरह सारी चीज़ें सिखाई। अकबर का राज्याभिषेक कब हुआ? पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था राज्याभिषेक अकबर का। अकबर ने दाऊद खां से बिहार तथा बंगाल को किस वर्ष जीता? पंद्रह सौ चौहत्तर से पंद्रह सौ छिहत्तर के बीच में। निसार खान ने से अकबर ने किस वर्ष उड़ीसा को जीता निसार खां से, ये दाऊद खां से जीता था, ठीक है। बंगाल और बंग, बंगा, बिहार तथा बंगाल जीता था और इससे निसार खां से जो है उड़ीसा जीता पंद्रह सौ बयानवे में। अकबर ने गुजरात को किस वर्ष जीता था? पंद्रह सौ इकतीस में जीता था। अकबर तथा महाराणा प्रताप के बीच हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ? पंद्रह सौ छप्पन। इस युद्ध में अकबर का अकबर विजयी हुआ था, ठीक है, अकबर जीत गया था इस युद्ध को। पंद्रह छप्पन में पानीपत की दूसरी लड़ाई अकबर तथा हेमू के बीच में हुई थी कि ठीक है। पंद्रह सौ छप्पन की जो पानीपत का दूसरी लड़ाई हुई थी वो किसके बीच हुई थी? अकबर और हेमू के बीच हुई थी। किसके? अकबर और हेमू के बीच हुई थी। अकबर जीत गया था। पंद्रह छिहत्तर में हल्दी घाटी का युद्ध के समय मुगल सेना का नेतृत्व किसने किया था? तो मुगल सेना का नेतृत्व किया था मानसिंह और आसफ खान ने। अकबर द्वारा किए गए अभियान को इतिहासकार स्मिथ ने संसार का इतिहास सर्वाधिक द्रुतगामी आक्रमण कहा गुजरात अभियान को। किस वर्ष किस मुगल शासक ने दास प्रथा का अंत किया? अकबर ने दास प्रथा का अंत कर दिया था। फतेहपुर सीकरी नाम नामक शहर की स्थापना किसने की? अकबर ने की थी। फतेहपुर सीकरी नामक शहर की स्थापना अकबर ने की थी। अकबर ने किस वर्ष इलाही संवत की शुरुआत की थी? तो ये था इलाही संवत जो चला था पंद्रह सौ तिरासी में चला था। अकबर ने दीन इलाही की स्थापना कब की थी? तो पंद्रह सौ बयासी में दीन इलाही की स्थापना की थी अकबर ने। दीन इलाही धर्म स्वीकार करने वाला प्रथम एक हिंदू आ, अंतिम हिंदू शासक कौन था? तो बीरबल बीरबल था। इसने दीन इलाही धर्म स्वीकार किया था, ठीक है। अकबर ने जगत गुरु की उपाधि किससे किसे प्रदान की थी? जैनाचार्य हरि विजय सूरी को जगत गुरु। अकबर के दरबार में प्रसिद्ध संगीतकार कौन थे? तानसेन। अकबर के दरबार में प्रसिद्ध संगीतकार कौन थे? तानसेन थे। अब्दुल समद कौन था? अकबर के दरबारी कवि प्रसिद्ध चित्रकार था। दसवंत वसावन कौन थे? अकबर के दरबारी कवि और चित्रकार थे। किस किस मुगल शासक के शासनकाल में दर दहसाल बंदोबस्ती व्यवस्था लागू की गई थी? अकबर के समय। मनसबदारी प्रथा किसने शुरू की थी? अकबर ने। जोधाबाई का महल तथा बुलंद दरवाजा का निर्माण किसने करवाया था? अकबर ने। जोधाबाई का महल और बुलंद दरवाजा। हुमायूं का मकबरा कहाँ पर स्थित है? दिल्ली में। हुमायूं का मकबरा कहाँ पर स्थित है? दिल्ली में।
हुमायूं का मकबरा आगरा, लाल किला, हुमायूं का मकबरा आगरा, आगरा का लाल किला, सॉरी हुमायूं का मकबरा, आगरा का लाल किला, लाहौर का किला, इलाहाबाद का किला का निर्माण किसने? अकबर ने कराया, ठीक है। इन सारे सारे किलों का एक दो तीन और ये चार, चौथा भी। अकबरनामा की रचना किसने की? अबुल फजल ने की थी अकबरनामा की रचना। अकबर के दरबार की राजकवि कौन थी? राजकवि कौन थे? फैजी थे। अकबर ने कंठाभरण वाणी विलास की उपाधि किसको दी थी? तानसेन को दी थी। अकबर ने किस अमीरुल उमरा की उपाधि दी थी? भगवान दास को दी थी। पंचतंत्र में का फारसी में अनुवाद अनवार शहादत नाम का अनुवाद किसने किया था? अबुल फजल ने किया था। पंचतंत्र, पंचतंत्र का फारसी में अनुवाद अनवार शहादत, शहादात, शहादत नहीं शहादात। पंचतंत्र का फारसी में यारे यारे दानिश नाम से अनुवाद किसने कराया था? मौलाना हुसैन फैज़ ने किया था। किस मुगल शासक के काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल कहा जाता है? अकबर को। मुगलों के राज राजकीय भाषा कौन सी थी? फारसी। अकबर कौन सा वाण वाण यंत्र बजाता था? नगाड़ा। नगाड़ा। अकबर के ने महापात्र की उपाधि किसे प्रदान की थी? नरहीर को। न्याय की जंजीर किस मुगल मुगल शासक को कहा जाता है? जहांगीर को। मुगल शासक जहांगीर का जन्म कहाँ हुआ था? तीस अगस्त, कब हुआ था? तीस अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर, सॉरी पंद्रह सौ उनहत्तर में। जहांगीर को अन्य किस नाम से जाना जाता? सलीम। जहांगीर को अन्य किस नाम से जाना जाता? सलीम नाम से। जहांगीर के किस किस पुत्र ने उसके विरुद्ध विद्रोह किया था? खुसरो ने। जहांगीर के खिलाफ विद्रोह में खुसरो की सहायता देने के कारण जहांगीर ने किस सिख गुरु को फांसी दे दी थी? अर्जुन देव को दे दी थी। ये पांचवें गुरु थे सिखों के जहांगीर ने, ठीक है।
मुगल शासक के काल में चित्रकला का चरमोत्सव का जहांगीर के काल में। देखिए मुगल काल में चित्रकला जहांगीर के काल में, ठीक है, जहांगीर के काल में सबसे ज़्यादा फली फूली। किस मुगल शासक के काल में कैप्टन हॉकिंस तथा सर थॉमस रो भारत आए थे? तो जहांगीर के काल में आए थे captain Hawkins, sir Thomas Roe Bharat आए थे। जहांगीर ने किसे इतमाद उद दौला की उपाधि धारण की थी? गयास बेग को, गियास बेग को। 1628 में अबुल मुजफ्फर शहाबुद्दीन मोहम्मद साहिब साहिब किरण ए सानी की उपाधि प्राप्त कर कौन कौन मुगल साम्राज्य की गद्दी पर बैठा? शाहजहां। 1628 में शाहजहां ने किसे खान खाना की उपाधि प्रदान की थी? महावत खां को, महावत खां को खान खाना की उपाधि धारण की थी, दी थी। ताजमहल की रूपरेखा किसने तैयार की थी? उस्ताद इंशा खान ने, ठीक है। ताजमहल का निर्माण कराने वाले मुख्य वास्तुकार कौन थे? उस्ताद अहमद अहमद लाहौरी, ठीक है। रूपरेखा तैयार किसने की? उस्ताद इंशा ने। और वास्तुकार कौन थे? उस्ताद अहमद लाहौरी। किस मुगल शासक के काल को स्थापत्य का स्वर्ण युग कहा जाता है? शाहजहां के काल को जो है स्थापत्य का जो है स्वर्ण युग कहा जाता है, ठीक है, आप इसको याद रखेंगे। आगरा को, आगरा के जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? शाहजहां की पुत्री जहां आरा ने कराया था। शाहजहां की पुत्री जो थी जहां आरा ने आगरा के जामा मस्जिद का निर्माण कराया था। आगरा की जामा मस्जिद का निर्माण जहां आरा ने कराया था, शाहजहां की पुत्री <clears throat> जहां आरा ने। सोलह सौ अट्ठावन में धर्मक धर्मकट का युद्ध, धर्मट धर्मकट का युद्ध, सामूगढ़ का युद्ध किसके बीच हुआ था? दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच हुआ था। वंशीधर मिश्र तथा हरिनारायण मिश्र किसके दरबार में संस्कृत कवि थे? शाहजहां के दरबार में थे। किस मुगल शासक को जिंदा पीर कहा जाता था? औरंगजेब को जिंदा पीर कहा जाता था। 1618 में औरंगजेब का जन्म किस स्थान पर हुआ? तो दोहाद दोहाद गुजरात में। औरंगजेब के गुरु का क्या नाम था? मीर मोहम्मद हकीम। औरंगजेब का विवाह किससे हुआ था? दिलरास बानो बेगम से हुआ था। बीबी का मकबरा कहाँ स्थित है? औरंगाबाद में।
औरंगजेब ने किस सिख गुरु की हत्या की थी? तेग बहादुर जो नवे गुरु थे सिखों के, उनकी हत्या कर दी थी। मुगलों में सबसे ताकतवर शासक कौन था? तो औरंगजेब। मुगलों में सबसे ताकतवर शासक था औरंगजेब। किस शासनकाल में मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे? औरंगजेब किस हिंदू सेनापति सर्वाधिक। किस शासनकाल में मंत्रिपरिषद को विजारत कहा गया? मुगल काल में मंत्रिपरिषद को क्या कहा गया? विजारत। मुगल काल में प्रांतीय राजस्व का प्रधान कौन होता था? दीवान। मुगल काल में प्रांतीय राजस्व का प्रधान हुआ करता था दीवान। मुगल काल में प्रांतीय सैन्य प्रधान हुआ करता था कौन? बख्शी। नगर प्रधान हुआ करता था कोतवाल। मुगल काल में प्रत्यक्ष रूप से बादशाह के नियंत्रण वाली भूमि को क्या कहा जाता था? खालसा भूमि। बादशाह के नियंत्रण में होती थी ये भूमि। मराठा साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? शिवाजी। शिवाजी के गुरु का नाम क्या था? कौन देव। दिल्ली पर आक्रमण करने वाला प्रथम पेशवा कौन था? बाजीराव प्रथम था। सत्रह सौ इकसठ में पानीपत का तृतीय युद्ध किसके बीच हुआ? मराठों और अहमद शाह अब्दाली के बीच हुआ था। सत्रह सौ इकसठ में पानीपत का युद्ध, तृतीय पानीपत का युद्ध मराठों और अहमद शाह अब्दाली के बीच हुआ था। आधुनिक भारत का इतिहास देखेंगे अब हम। मध्यकालीन खत्म हो गया, प्राचीन समाप्त कर दिया हमने, दो अब तक कर दिए, तीसरा भारत और यूरोप के बीच नए समुद्री मार्ग की खोज किसने की थी? वास्को डी गामा ने की थी। 1505 में भारत में वायसराय बनकर आने वाला प्रथम पुर्तगाली कौन था? Francisco de Almeida. Francisco de Almeida, Almeida, ठीक है, अल्मीडा होता है। अल्फांसो दी अल्बुकर्क ने किसको हराकर गोवा को जीता था? यूसुफ आदिल शाह को हराकर जो है गोवा को जीत लिया था। पुर्तगालियों ने अपनी पहली व्यापारिक कोठी कहाँ खोली थी? कोचीन में खोली थी। पुर्तगालियों ने अपनी पहली व्यापारिक कोठी खोली थी। डचों ने अपनी पहली व्यापारिक, अब डचों ने कहाँ खोली थी? तो डचों ने मछलीपट्टनम में खोली। डचों ने कहाँ? मछलीपट्टनम में खोली थी। सत्रह सौ उनसठ में देवरा युद्ध किसके बीच हुआ? देवरा का युद्ध। देवरा का युद्ध हुआ था अंग्रेजों और डचों के बीच हुआ था देवरा का युद्ध। सत्रह सौ उनसठ में देवरा का युद्ध हुआ था, डचों और अंग्रेजों के बीच, अंग्रेज जीत गए थे।
भारत आने वाला प्रथम अंग्रेजी जहाज का नाम क्या था? तो भारत जो आया था प्रथम जहाज, अंग्रेजी जहाज जो था रेड ड्रैगन था नाम उसका जहाज का, क्या नाम था? रेड ड्रैगन। क्या नाम था? Red dragon. 1611 में अंग्रेजों ने पूर्वी तट पर अपना प्रथम व्यापारिक कोठी कहाँ स्थापित की? तो मछलीपट्टनम में की थी। कहाँ? मछलीपट्टनम में। अंग्रेजों ने पश्चिम तट पर सूरत में किस वर्ष अपनी व्यापारिक कोठी स्थापित की? 1613 में अपनी व्यापारिक कोठी स्थापित की थी। बम्बई के किस गवर्नर ने बम्बई शहर की स्थापना की थी? तो गेरार्ड ओलिंगियर, ठीक है, यहाँ पे की थी। सोलह सौ अड़सठ में फ्रांसी फ्रांसियो फ्रांसीसियों ने अपनी प्रथम व्यापारिक कोठी कहाँ स्थापित की? सूरत में की थी, फ्रांसीसियों ने की थी ये, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। सोलह सौ अड़सठ में। सोलह सौ चौहत्तर में किसने पांडिचेरी की स्थापना की थी? फ्रांस फ्रांसिस मार्टिन ने की थी। सोलह सौ सत्तर सत्रह सौ सत्तर में वांडीवाश की लड़ाई, वांडीवाश का युद्ध हुआ था, अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच हुआ था ये वांडीवाश का युद्ध हुआ था, अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच वांडीवाश का युद्ध हुआ था। किसके शासनकाल में बंगाल को भारत का स्वर्ग स्वर्ग किसके शासनकाल में अला अलीवर्दी खां के काल में जो है भारत को स्वर्ग कहा गया था। काल कोठरी की त्रासदी black black hole of tragedy की घटना कब हुई थी? सोलह सौ छप्पन सत्रह सौ छप्पन में हुई थी। एक कोठली में जो है डाल दिया गया था सभी भारतीयों को, उसमें सब बहुत मर उसमें सब लोग मर गए थे। रॉबर्ट क्लाइव और सिराजुद्दौला के बीच प्लासी का युद्ध हुआ। रॉबर्ट क्लाइव और सिराजुद्दौला के बीच जो है प्लासी का युद्ध हुआ। का कौन सा युद्ध? प्लासी का युद्ध तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था। तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था। सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर का युद्ध हुआ। बक्सर का युद्ध के समय अंग्रेजों का सेनापति कौन था? हेक्टर मुनरो था। सोलह सौ सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर का युद्ध किसके बीच हुआ? अंग्रेजों और मीर कासिम, सिराजुद्दौला, आलम शाह द्वितीय। और अंग्रेजी जीते इसमें, क्योंकि इसमें धोखा दे दिया था मीर कासिम ने। टीपू सुल्तान किसका पुत्र था? हैदर अली का। टीपू सुल्तान किसका? हैदर अली का पुत्र था। मैसूर का शेर हैदर अली। शेर मैसूर का नाम से कौन जाना था? टीपू सुल्तान। शेर मशहूर के शेर टीपू सुल्तान। प्रथम अंगल मैसूर युद्ध सत्रह सौ सड़सठ से सड़सठ उनहत्तर तक लड़ा गया। सिखों के अंतिम गुरु कौन थे? गुरु गोविंद सिंह हुए सिखों के। सोलह सौ निन्यानवे में खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? गुरु गोविंद सिंह ने की थी खालसा पंथ की स्थापना। सिखों के प्रथम गुरु कौन थे? गुरु नानक थे।
पंद्रह सौ उनतालीस में गुरु नानक की मृत्यु कहाँ हुई थी? करतारपुर में। गुरुमुखी लिपि की शुरुआत किसने की थी? गुरु अंगद देव ने। पा, पा, पाहुल प्रणाली की शुरुआत किस सिख ने शुरू की थी? तो गुरु गोविंद सिंह ने की थी। सत्रह सौ सत्तावन और साठ और सत्रह सौ पैंसठ और सड़सठ में बंगाल का गवर्नर कौन था? रॉबर्ट क्लाइव। कौन था? रॉबर्ट क्लाइव। सत्रह सौ सत्तावन, सत्रह सौ पैंसठ में। भारत में कंपनी के अधीन प्रथम गवर्नर जनरल कौन बना? वारेन हेस्टिंग गवर्नर जनरल सत्रह सौ चौहत्तर, सत्रह सौ पिचासी तक रहा, ठीक है, वारेन हेस्टिंग। सत्रह सौ इक्यासी में कोलकाता में मुस्लिम शिक्षा के विकास के लिए प्रथम मदरसा किस गवर्नर जनरल ने स्थापित किया? वारेन हेस्टिंग ने। मदरसा, प्रथम मदरसा, ठीक है। 1800 में किसने कोलकाता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की? लॉर्ड वेलेजली ने की थी। किसने? लॉर्ड वेलेजली ने। कौन सा गवर्नर जनरल स्वयं को बंगाल का शेर कहा कहलाता था? तो लॉर्ड वेलेजली। 1824 में बैरकपुर का सैन्य विद्रोह किस गवर्नर के शासनकाल में हुआ? लॉर्ड एमहर्स्ट। 1833 में भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन बना? William Bentinck, Lord William Bentinck. 1833 में भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन बना? Lord William Bentinck. 1813 में, वही तैंतीस में भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन बना? ये बना था लॉर्ड विलियम बेंटिक। किस वर्ष से बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा? 1833 ईस्वी के बाद में क्या कहने जाने लगा? भारत का गवर्नर जनरल। भारत, भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता किस गवर्नर जनरल को कहा जाता है? Charles Mac Metcalfe, Charles Metcalfe को। 1843 में किस गवर्नर जनरल के काल में रविवार की छुट्टी की शुरुआत हुई? एडवर लॉर्ड एटनबरो, लॉर्ड एटनबरो रविवार की छुट्टी, लॉर्ड एटनबरो, लॉर्ड एटनबरो 1843 में। किस गवर्नर जनरल को भारत में रेलवे का जनक कहा जाता है? लॉर्ड डलहौजी को रेलवे का जनक कहा जाता है। भारत में पहली बार पृथक रूप से सार्वजनिक निर्माण विभाग की स्थापना किसने की थी? लॉर्ड डलहौजी ने।
अठारह सौ चौवन में किस गवर्नर जनरल ने एक स्वतंत्र विभाग के रूप में लोक लेख, लोक सेवा विभाग की स्थापना की? लॉर्ड डलहौजी ने की थी। ये भी। भारत, प्रथम भारतीय कौन थे जिन्होंने लंदन में सिविल सेवा परीक्षा की सफलता प्राप्त की थी? सत्येंद्र नाथ टैगोर थे। कौन थे? सत्येंद्र सत्येंद्र नाथ टैगोर थे ये। भारत का प्रथम वायसराय कौन था? लॉर्ड कैनिंग। भारत का प्रथम वायसराय कौन था? लॉर्ड कैनिंग था। किस वायसराय के समय विधवा पुनर्विवाह पूर्ण रूप से लागू हुआ? लॉर्ड कैनिंग के समय जो है विधवा पुनर्विवाह के रूप में जो है शुरू किया गया। भारत में पहली बार जनगणना किस वायसराय के काल में हुई? तो भारत में जनगणना पहली बार जो थी वो हुई थी किसके समय? लॉर्ड रिपन के समय हुई थी। किसके समय हुई थी? लॉर्ड रिपन के समय हुई थी। लॉर्ड रिपन। फ्लोरेंस ना, नाइटिंगेल ने किस व्यवसाय वायसराय को भारत का उधर उद्धारक की संज्ञा दी थी? तो लॉर्ड रिपन को दी थी। भारत को तलवार के बल पर विजित किया गया है और तलवार के बल पर ही इसकी रक्षा की जाएगी। यह कथन किसका? तो लॉर्ड एलिंग द्वितीय का, एलिंगन द्वितीय का। चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने स्वराज पार्टी की स्थापना कब की थी? 1923 में चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने जो है स्वराज पार्टी की स्थापना की थी। किस वायसराय के समय 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ? तो लाल लिंथ लिंथ लिन लिथगो के समय, ठीक है, जो है शुरू किया गया था। अठारह सत्तावन क्रांति के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? पार्म स्टैन, पार्म स्टैन थे, पार्म स्टैन, ठीक है। अठारह सत्तावन की क्रांति के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री, इंग्लैंड में जो प्रधानमंत्री थे। अठारह सत्तावन की क्रांति के समय लखनऊ का नेतृत्व कौन कर रहा था? तो हजरत महल, बेगम हजरत महल कर रही थी। कानपुर का नेतृत्व कौन कर रहा था? नाना साहब कर रहे थे। लखनऊ की बेगम हजरत महल कर रही थी। तात्या टोपे दोनों कर रहे थे, नाना साहब और तात्या टोपे दोनों, ठीक है। इलाहाबाद का नेतृत्व कौन कर रहा है? लियाकत अली कर रहे थे। जगदीशपुर, जगदीशपुर में कौन कर? कुंवर सिंह कर रहे थे। फतेहपुर का नेतृत्व कौन कर रहे थे? अजीमुल्लाह, अजीमुल्लाह। फैजाबाद में कौन कर रहे थे? मौलवी अहमद उल्लाह। बरेली में कौन कर रहे थे? खान बहादुर खां। तात्या टोपे का ओरिजिनल नाम क्या था, मतलब असली नाम क्या था? रामचंद्र पांडुरंग।
1833 में तीरथ सिंह के नेतृत्व में खासी विद्रोह खासी विद्रोह असम में हुआ था, ठीक है, खासी विद्रोह। 1914 में जतरा भगत के नेतृत्व में ताना भगत आंदोलन कहाँ पर हुआ? बिहार में। ताना भगत आंदोलन बिहार में। आहोम विद्रोह 1828 में गोमधर कुंवर के नेतृत्व में, किसके नेतृत्व में? गोमधर तो असम में हुआ था ये, ठीक है, आहोम विद्रोह असम में 1828 में गोमधर कुंवर के नेतृत्व में। 1831 में सैयद अहमद तुतीमीर के नेतृत्व में बहावी आंदोलन, बहावी आंदोलन कहाँ? बिहार तथा उत्तर प्रदेश में। 1905 में स्वदेशी आंदोलन विचार सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया? कृष्ण कुमार मित्र ने। स्वदेशी आंदोलन कि स्वदेशी अपनाओ। किस राज्य के डेल्टा इलाकों में स्वदेशी आंदोलन को वंदे मातरम आंदोलन के नाम से भी जाना जाता था? आंध्र प्रदेश। आनंद मठ के रचयिता कौन है? बंकिम चंद्र चटर्जी जो है आनंद मठ के रचयिता हैं। प्लेग अधिकारी रैपिड रेड एंड स्टड की हत्या किसने की थी? तो चोपकर बंधुओं दामोदर एवं बालकृष्ण ने की थी। वरिंदर कुमार घोष एवं भूपेंद्र नाथ दत्त ने किस वर्ष युगांतर युगांतर नामक पत्रिका की शुरुआत की थी? युगांतर ये थी थी सोलह सौ नौ सौ उन्नीस सौ छः में। खून के बदले खून के उद्देश्य से किसने बंगाल में अनुशीलन समिति का गठन किया था? तो यह पी मित्रा। किसने बंगाल बाल गंगाधर तिलक को भारतीय असंतोष का जनक कहा? वेलेंटाइन सिराले ने। श्यामजी कृष्ण ने किस वर्ष लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना की थी? 1905 में की थी। जलियांवाला बाग हत्याकांड किस वर्ष हुआ था? 13 अप्रैल 1919 को जलिया जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। जनरल डायर के द्वारा गोली चला दी गई थी। जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में किसने कैसर हिंद उपाधि लौटा दी थी? महात्मा गांधी ने कैसर हिंद की उपाधि लौटा दी थी। जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में किसने राय बहादुर की उपाधि था? तो जमुना लाल बजाज ने जो है राय बहादुर की उपाधि लौटा दी थी। जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद नाइटहुड की उपाधि किसने लौटा दी थी? रविन्द्रनाथ टैगोर ने जो है ये जो है उन्होंने अपने तीनों बंदों ने जो है तीनों लोगों ने अपनी उपाधियां लौटा दी थी। गांधी जी ने असहयोग आंदोलन की शुरुआत कभी 1 अगस्त 1920 में की थी। असहयोग आंदोलन 1 अगस्त 1920 को शुरू हुआ। गांधी जी ने शुरुआत की थी। चोरा चोरा चोरी कांड से दुखी होकर महात्मा गांधी ने किस वर्ष असहयोग आंदोलन को बंद कर दिया? 11 फरवरी को बंद कर दिया था, ठीक है। तो ये जो था असहयोग आंदोलन, जो चौरी चौरा हत्याकांड हुआ था, मतलब चौरी चौरा जो कांड हुआ था, पुलिस चौकी पे जो जो फायरिंग कर दी कर दी थी, तो महात्मा गांधी ने इस इसको अहिंसक तरीकों को देखने के बाद में असहयोग आंदोलन को जो है स्थगित कर दिया था। 1922 में मेवाड़ भीड़ आंदोलन के नेतृत्व किसने किया? मोतीलाल मोतीलाल तेजावत।
ठीक है, चंद्रशेखर का, चंद्रशेखर आज़ाद का पूरा नाम क्या था? तो चंद्रशेखर आज़ाद चंद्रशेखर सीताराम तिवारी था। क्या नाम था इनका? चंद्रशेखर सीताराम तिवारी था। चंद्रशेखर आज़ाद की मृत्यु आत्महत्या कब हुई थी? मतलब इनकी, इन्हें किसी ने मारा नहीं था, इन्होंने अपनी गोली खुद को मारी थी, ठीक है, क्योंकि इन्होंने कहा था वो कोई ऐसी गोली नहीं जो कि अंग्रेज़ों की चंद्रशेखर के आज़ाद को चीर सके। तो ये 27 फरवरी 1931 में हो, ठीक है, इन्होंने अपने आप को ही अल्फ्रेड पार्क में जो है इन्होंने अपने आप को ही गोली मार ली थी, ठीक है, अंग्रेज़ों से लड़ते हुए। धो मतलब इसके साथ में धोखा कर दिया गया, धोखे धोखा कर दिया गया था, जिसको ये यहाँ पे जो है घिर गए थे। महात्मा गांधी ने 1924 में कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? तो बेलगांव अधिवेशन, चालीसवां अधिवेशन था ये, ठीक है, बेलगांव का अधिवेशन। किस वर्ष काकोरी कांड की घटना हुई थी? 9 अगस्त 1925 में हुई थी काकोरी ट्रेन डकैती जो हुई थी, ठीक है, काकोरी मतलब ट्रेन जो लूटी थी, लूटने की। किस घटना के बाद राम प्रसाद बिस्मिल, राजेंद्र प्रसाद लाहिड़ी, रोशन सिंह तथा अशफाक उल्ला खां को उन्नीस सौ सत्ताईस में फांसी दे दी गई काकोरी कांड के लिए। <clears throat> अखिल भारतीय महिला संघ कब स्थापित किया गया? 1926 में अखिल भारतीय महिला संघ जो स्थापित किया गया। साइमन कमीशन को किस नाम, किस अन्य नाम से जाना जाता है? व्हाइट मैन कमीशन के नाम से जाना जाता है। साइमन कमीशन भारत कब आया था? तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस को साइमन कमीशन भारत आया था। साइमन कमीशन के खिलाफ विरोध करते समय पुलिस की लाठियों से जो है लाला लाजपत राय की मृत्यु हो जाती है। और लाला लाजपत राय ने कहा था कि ये जो अंग्रेज़ों के जो ताबूत में जो है कीलों का काम करेगी, जितनी लाठियाँ मेरे सिर पे पड़ी हैं। <clears throat> साइमन कमीशन का विरोध किन दो पार्टियों ने नहीं किया? तो जस्टिस पार्टी और यूनियन यूनियनिस्ट पार्टी ने जो है इनका विरोध नहीं किया था। ये तलवे चाटने पर लगे हुए थे। किसके नेतृत्व में क्रांतिकारियों ने 1928 में लाहौर तत्कालीन सहायता सहायक पुलिस कप्तान सैंडर्स को गोली मारकर हत्या की? भगत सिंह ने सैंडर्स को मारकर जो है इनकी हत्या कर दी थी, क्योंकि सैंडर्स से कहने पे ही जलियावा जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। सैंडर्स ने ही गोली चलवाई थी। उन्नीस उसका बदला लेने के लिए जो इन्होंने मारा था। उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस ने किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की घोषणा की थी? लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की घोषणा कर दी थी। इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को आधी रात को ग्यारह बारह बजे जवाहरलाल नेहरू ने किस नदी के तट पर तिरंगे झंडे को फहराया था? रावी नदी के तट पर। कांग्रेस के किस अधिवेशन में 26 जनवरी 1930 को प्रथम स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की? लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना की गई थी, चंद्रशेखर आज़ाद के द्वारा की गई थी। उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर अधिवेशन किसकी अध्यक्षता में हुआ था? जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में हुआ था। सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है की शुरुआत हुई थी 1930 में। सविनय अवज्ञा सवज्ञा आंदोलन, अवज्ञा आंदोलन। गांधी इरविन समझौता को किस नाम से जाना जाता? दिल्ली समझौता के नाम से भी जाना जाना जाता। गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? ये हुआ था चार मार्च 1931 में हुआ था। गांधी इरविन समझौता के बाद गांधी के सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्थापित कर, स्थगित कर दिया था गांधी इरविन समझौता के, ठीक है। गांधी, महात्मा गांधी ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया था? वो भाग लिया, में भाग लिया गया। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, पर यहाँ पर राजेंद्र प्रसाद ने जो है भाग नहीं लिया था। प्रथम गोलमेज सम्मेलन का आयोजन कब हुआ था? 12 नवंबर 1930 को प्रथम गोलमेज सम्मेलन का आयोजन हुआ था। तृतीय गोलमेज सम्मेलन का आयोजन 17 नवंबर 1932 को हुआ था। तीनों गोलमेज सम्मेलन का आयोजन लंदन में ही किया गया था। तीनों गोलमेज सम्मेलनों का आयोजन लंदन में ही किया गया था। किस भारतीय ने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था? तो भाग डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था। सुखदेव, भगत सिंह और राजगुरु को किस वर्ष फांसी पर लटकाया गया? तेईस मार्च 1931 में जो है सुखदेव, राजगुरु और भगत सिंह को जो है फांसी पर लटकाया गया था। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ चौंतीस में कांग्रेस सोशलिस्ट सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना की गई थी। उन्नीस सौ उनतालीस में फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की गई थी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। मोहम्मद अली जिन्ना ने किस वर्ष भारत में भारत से अलग होने का पाकिस्तान का प्रस्ताव रखा था? उन्नीस सौ चालीस में इन्होंने प्रस्ताव रखा था कि हम पाकिस्तान बनाना चाहते हैं, एक अलग देश बनाना चाहते हैं। भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब की गई थी? तो 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन की जो शुरुआत की गई थी। भारत छोड़ो आंदोलन के समय के किसने करो या मरो का नारा दिया था? तो महात्मा गांधी ने करो या मरो का नारा दिया था। आज़ाद हिंद फौज की स्थापना का विचार सर्वप्रथम किसने आया? कैप्टन मोहन सिंह ने दिया था, ठीक है। कैप्टन मोहन सिंह किस वर्ष आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की? एक सितंबर 1942 को जो है इन्होंने आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की थी। आज़ाद हिंद फौज का एक, एक का सफलतापूर्वक स्थापना का श्रेय किसे जाता है? रास बिहारी बोस को जाता है। किसको जाता है? रास बिहारी बोस को जाता है। तेईस जनवरी उन्नीस अठारह सौ सत्तानवे सत्तानवे को सुभाष चंद्र बोस का जन्म हुआ था कटक में, उड़ीसा के। उड़ीसा के कहाँ हुआ था? कटक में हुआ था। उन्नीस फरवरी उन्नीस सौ छियालीस को मुंबई में किस समुद्री जहाज ने नौसैनिक से नौसेना विद्रोह किया था? N I I N S Talwar. किस ने, किसके नेतृत्व में 24 मार्च 1946 को कैबिनेट मिशन भारत आया था? पैथिक लॉरेंस के नेतृत्व में। किसके? पैथिक लॉरेंस के नेतृत्व में। माउंटबेटन योजना को कांग्रेस कार्य समिति ने किस वर्ष अस्वीकार किया था? तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को अस्वीकार कर दिया था। भारत के आज़ादी के समय इंग्लैंड का सम्राट कौन था? जॉर्ज सिक्स था। कौन था? George six. स्वतंत्रता प्राप्ति के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो जेपी कृपलानी थे। कांग्रेस के अध्यक्ष जो थे कौन थे? जेपी कृपलानी थे। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय, स्वतंत्रता प्राप्ति के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन थे? तो ब्रिटेन के क्लाइमेट एटली थे। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री। अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना किसने की थी? महात्मा गांधी ने की थी। कांग्रेस का प्रथम प्रथम ब्रिटिश अध्यक्ष कौन था? जॉर्ज यूल था। कांग्रेस का प्रथम ब्रिटिश अध्यक्ष कौन था? जॉर्ज यूल था। पंजाब में डंडा फौज डंडा फौज गठन किसने की? दमनदीप ने, चमनदीप ने की थी। देवदा, देव समाज के संस्थापक कौन थे? शिव नारायण अग्निहोत्री थे। शिव नारायण अग्निहोत्री थे। आत्मसम्मान आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? स्वामी नयकार ने की थी। नयंकारी निरंकारी आंदोलन की शुरुआत किसने? दयाल दास ने की थी। सबसे कम उम्र में फांसी वाले क्रांतिकारी कौन थे? खुदीराम बोस को सबसे कम उम्र में जो है फांसी हुई थी खुदीराम बोस को। इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? भगत सिंह ने दिया था इनकलाब जिंदाबाद। भगत सिंह को फांसी की सजा सुनाने वाला न्यायाधीश कौन था? जी सी हिल्टन था। महात्मा गांधी को सर्वप्रथम महात्मा किसने कहा था? रविन्द्रनाथ टैगोर ने कहा था। महात्मा की उपाधि दी थी इन्होंने, ठीक है। राष्ट्रपिता की उपाधि दी थी सुभाष चंद्र बोस ने। सुभाष चंद्र बोस ने सर्वप्रथम नेताजी किसने कहा था? एल एडोल्फ हिटलर ने कहा था। एडोल्फ हिटलर ने सर्वप्रथम नेताजी कहा था सुभाष चंद्र बोस को। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले थे। भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने जो है राज्यों को, भारत के राज्यों को मिलाया था। वल्लभ वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दी थी? तो ये बारदोली सत्याग्रह के समय वहाँ की महिलाओं ने दिया था। 1928 में इनको उपाधि दी थी। शुद्धि शुद्धि आंदोलन के संस्थापक कौन थे? दयानंद सरस्वती थे। शुद्धि आंदोलन के उन्नीसवीं शताब्दी में के भारतीय पुनर्जागरण का पिता किसे कहा जाता है? राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। महात्मा गांधी को अर्धनंग फकीर किसने कहा था? फ्रैंक मोरिस ने कहा था। यंग बंग आंदोलन का प्रवर्तक कौन था? तो बिबियन डेरिजियो। बिबियन यंग बंग आंदोलन का प्रवर्तक कौन थे? तो बिरिजियन डेरियो डेरिजियो। बिना ताज का बादशाह किसे कहा जाता है? सुरेंद्र नाथ बनर्जी को कहा जाता है। किसे हर्मिट ऑफ शिमला भी कहा जाता है? ए एस ओ ह्यूम को कहा जाता है। Great old man of India किसे कहा जाता है? दादा भाई नौरोजी को कहा जाता है। लोकहितवादी के नाम से किसे जाना जाता है? कृष्ण गोपाल हरि देशमुख को कहा जाता है, ठीक है। कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी थे। किस एक्ट को बिना अपील बिना दलील बिना दल, बिना वकील बिना दलील का कानून कहा गया? रोलेक्ट एक्ट को कहा गया।
1919 में खिलाफत आंदोलन खिलाफत आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? मोहम्मद अली और शौकत अली ने की थी। पाकिस्तान के शब्द जन्मदाता कौन है? चौधरी रहमत अली ने जो पाकिस्तान का शब्द का नाम से वो क्रिस्प क्रिप्स क्रिप्स प्रस्ताव को किसने it is a post dated cheque मतलब जो है कहा था, महात्मा गांधी ने को, महात्मा गांधी ने कहा था कि ठीक है, ये कहा था कि इस, ये ऐसा चेक है जो कभी तुम भुना नहीं सकते, ठीक है, ये एक ऐसा चेक है जो तुम कभी भुना नहीं सकते। आर्य महिला सभा की स्थापना किसने की थी? पंडित रा, रामाबाई ने की थी। सर विलियम जोन्स के किस वर्ष एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी? अठारह सत्रह सौ चौरासी में की गई थी। अठारह सौ चौहत्तर में सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी? ज्योतिबा फूले ने की थी। राजा राम मोहन राय ने किस वर्ष ब्राह्म समाज की स्थापना की? 1928 में की थी। दयानंद सरस्वती ने किस वर्ष आर्य समाज की स्थापना की थी? अठारह सौ पचहत्तर में की थी। 1905 में सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? गोपाल कृष्ण गोखले गोखले ने की थी। किसने की थी? गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी। ठीक है। सोलह उन्नीस सौ छः में मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की थी? आगा खां तथा सलीम उल्लाह खां ने की थी। 1912 में विश्व विश्व भारती की स्थापना किसने की थी? सत्येंद्र नाथ ठाकुर ने की थी। 1943 में आज़ाद हिंद सरकार का गठन किसने किया था? सुभाष चंद्र बोस ने किया था। 1920 में अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन की स्थापना किसने की थी? एन एम जोशी ने की थी। बंग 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 भंग आंदोलन की शुरुआत किस कब हुई थी? ये सोलह सौ वही उन्नीस सौ छः में हुई थी। 1932 में महात्मा गांधी और अंबेडकर के बीच एक हुए समझौते का किस नाम से? पूना पैक्ट के नाम से जानते हैं, जो समझौता हुआ था। 8 अगस्त 1940 को किस वायसराय ने अगस्त प्रस्ताव पेश किया था? अगस्त प्रस्ताव किसने पेश किया था? वायसराय लिन लिन लिथगो, ठीक है, लिन लिथगो। उन्नीस सौ इक्यावन में भूदान भूदान आंदोलन की शुरुआत किसके द्वारा की गई? विनोबा भावे के द्वारा की गई थी भूदान आंदोलन की शुरुआत। मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आज़म की उपाधि किसने? महात्मा गांधी ने दी थी कायदे आज़म की उपाधि। रविंद्रनाथ टैगोर ने देश नायक की उपाधि किसने दी थी? सुभाष चंद्र बोस ने दी थी देश नायक की उपाधि। रविंद्रनाथ टैगोर को देश नायक की उपाधि दी थी किसने? सुभाष चंद्र बोस ने दी थी। मा, मारो फिरंगी को का नारा किसने दिया था? मंगल पांडे ने दिया था। दिल्ली चलो का नारा किसने? सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। विजय विश्व तिरंगा प्यारा का नारा किसने दिया था? श्याम श्यामलाल गुप्ता पार्षद ने दिया था। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, एक नारा के नाम राम प्रसाद बिस्मिल ने दिया था। देखना है जोर बाजू कितने कातिल में है। साम्राज्यवाद का ना, नाशो का नारा किसने दिया? भगत सिंह ने दिया था।
अठारह सौ बाईस में कोलकाता में मिरात उल अखबार का नामक प्रथम फारसी फारसी पत्रिका की स्थापना की थी, राजा राम मोहन राय ने की थी। अठारह सौ अड़सठ में कोलकाता में अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना शशिर शिशिर कुमार घोष ने की थी। अठारह सौ इक्यानवे बम्बई में रस्त गोस्तर गोस्तार गोफ्तार की स्थापना किसने की थी? दादा भाई नौरोजी ने की थी। अठारह सौ बासठ में कोलकाता में इंडिया मिरर नामक समाचार पत्र की स्थापना किसने की थी? द्वारकानाथ टैगोर ने की थी। किसने की थी? द्वारकानाथ टैगोर ने की थी। अठारह सौ सत्तावन तिहत्तर में कोलकाता में यंग बंग दर्शन नामक समाचार पत्र की स्थापना किसने की थी? बंकिम चंद्र चटर्जी ने की थी। अठारह सौ इक्यासी में लाहौर में ट्रिब्यूनल नामक समाचार पत्र की स्थापना किसने की थी? दयाल सिंह मजीठिया ने की थी। अठारह सौ पिचासी में कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? व्योम व्योमोश व्योमेश चंद्र बनर्जी ने की थी। अठारह सौ छियासी में कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? दादा भाई नौरोजी ने की थी। किसने की थी? दादा भाई नौरोजी ने की थी। कांग्रेस के के किस अधिवेशन में पहली बार वंदे मातरम गाया गया? कोलकाता अधिवेशन में गाया गया था। अठारह सौ छियानवे में बारहवां अधिवेशन था ये। कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग किया गया? कलकत्ता अधिवेशन 1906 में बाईसवां अधिवेशन था। कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार राष्ट्रगान गाया गया? कलकत्ता अधिवेशन 1911 में सत्ताईसवां अधिवेशन था ये। कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली प्रथम महिला कौन थी? एनी बेसेंट थी। सत्रह उन्नीस सौ सत्रह में कोलकाता कोलकाता के तैंतीसवें अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। उत्तर प्राचीन भारत से छूटा हुआ देखो, हर्यक वंश का अंतिम शासक कौन था? नागदशक था। शिशु शिशुनाग शिशुनाग वंश का संस्थापक कौन था? अमत्य अमत्य शिशुनाग था। शिशुनाग वंश का अंतिम शासक नंदीवर्मन था। और नंद वंश का संस्थापक कौन था? महापद्मनंद था। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। अगला वीडियो आपका भूगोल जियोग्राफी का, जो कि आपको 500 प्रश्न है उसमें, तो आपको वो जो है अगला वीडियो मिलेगा। Thanks for watching.